आज की सभा में आये हुए मुंबई के सभी सम्मानित नागरिकों भावना बहन उनके सभी सहकर्मी पदाविकारी लौइंस कलग के मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ कि महात्मा गांधी की पूरी तिथी के अवसर पर आज इस समारहू को आपने आयोजित किया और मेरे जैसे एक सामन निव्यत्ती को गांधी जी को श्रद्धांजली अर्पित करने का मौका दिया आज का समय थोड़ा सा गमगीम है क्योंकि अचानक से बड़ा जलजला आया है भूकम पाया है धर्तिकम पाया है मेरे मन में एक दो बार तो ऐसा था कि मैं इस कारिकरम में जाओं के ना जाओं दुविधा थी काफी क्योंकि बहुत सारे हमारे सहकर्मी कारिकरता इस भूकम में भगवान को प्यारे हो चुके हैं आजदी मचाओ अंदोलन का भुज में कारियाले जो चलता था वो पूरी तरह से जमी दोज हो चुका है और हमारे कई कारिकरताओं का उसमें देहांत भी हो चुका है तो मन में थोड़ी दुविधा थी फिर भावना बेहन की थोड़ी प्रेरणा होई कि नहीं आप जरूर है तो मैं यहां किसी तरह से आ गया हम सब में दो मिनट का मौन रखके उनकुष रधांजली अरपित करी मैं भी उसमें शामिल हुआ इसका मुझे खुशी है यह जो भूकम पाया है इसमें आप सब लोग लाइन्स क्लब की तरफ से कुछ मदद भेच चुके हैं और कुछ भ करे के काम करने होंगे एक काम तो यह है कि तातकालिक रूप से दवाओं की बहुत जरूरत है डॉक्टरों की बहुत जरूरत है हमारे आजदी बचाओ अंदुलन के कारीकरता पिछले दो दिनों से भूकम प्रभावित छेत्र में लगे हुए हैं चार टी में हमारी दो दो और दस-दस कारेकरताओं के साथ वहाँ पर उपस्तित हैं भुझ में अंजार में भचाओ में तीन इस्थानों पर तो उनकी जो बराबर रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें सबसे पहली जरूरत है दवाओं की और दवाओं की जरूरत है उन गाओं में जहां पर मिलिटरी के दॉक्टर्स नहीं पहुँच पा रहे हैं भुझ में तो काफी बड़ी संख्या में मिलिटरी के डॉक्टर्स हैं देश के अन्यवी जाने माने बहुत सारे डॉक्टर्स भुझ और अंजार में पहुँच चुके हैं लेकिन करीब 300 सारे 300 गाओं हैं राज़कोट से भुझ अगर जाएं आप में से बहुत सारे लोग गए होंगे शायद बाई रोल तो उस पूरे रास्ते पर 200 किलो मीटर का फासला है राज़कोट से भुझ के बीच का लगबग उस रास्ते में करीब 350 गाओं हैं उन 350 गाओं को मदद की सबसे जादा जरूरत है इस समय जो जादा म के साथियों से निवेदन है कि अभी मदद जवाब भेजें तो उसको भुझ में ना भेजें अंजार में ना भेजें बचाओं में ना भेजें क्योंकि ये तीनों इस्थानों पर जितनी जरूरत है उससे ज्यादा पहुँच चुका है अभी वहां लेने वाले लोग नहीं क्योंकि काफी बड़ी मात्रा में माईग्रेशन हो रहा है वुकम के जटके लगातार आ रहे हैं तो लोग अपना घर चोड़कर गाउं छोड़कर जा रहे היे हैं तो जो मर गए है वो तो मर गए है लेकिन जो जीवित बच गए है वो माईगरेट कर गए बुझ मैंसे काफी लोग माईगरेट कर गए हैं अंजार मैंसे कर गए हैं बचाओ मैंसे कर गए और वो कहते हैं कि आप मदद छोड़के चले चाहिए तो मुश्किल अभी ये आ रही है तो मेरा आप से विनम्र निवेदन है कि अगली बार जाप जो भी मदद बेज़ें जो आपने बेज दिया वो तो बेज दिया लेकिन नेक्स पर आएगा उसमें आप दो बातों का ध्या चुका हूं तो लगबग साड़े 300 गाओं है सड़क के एनेच 15 है नैशनल हाइवे 15 नंबर उसके दोनों तरफ करीब साड़े 300 गाओं कुछ गाओं हैं जो में रोड से 20 से 50 किलो मीटर तक अंदर हैं कुछ गाओं में रोड से 10-15 किलो मीटर के अंदर हैं तो इन गाओं में इस समय सबसे जादा मदद की जरूरत है क्योंकि वहां कोई नहीं पहुंच रहा है और उन गाओं का नाम म्यूज में भी नहीं है तो पर कोई नहीं पहुँच पा रहा है थोड़ी तकलीफ होगी आपको वहां तक जाने में क्योंकि वो रोड्स बहुत अच्छे नहीं है में रोड्स तो बहुत अच्छा है लेकिन अंदर गाओं में जब जाएंगे तो रोड्स बहुत अच्छे नहीं है लेकिन सबसे जादा के वाहां पर कंबलों की है कंबल सबसे जादा चाहिए और गादी अगर ले सकें तो वो भी वहाँ बहुत जरूरी है इस समय तो second most priority है कंबल, गादी और रजाई और third priority है गरम कपड़े, उनी कपड़े वो sweater हो सकते हैं, जर्सियां हो सकती हैं कुछ भी बुलन वहाँ चाहिए, शौल चाहिए काफी बड़ी संख्या में third priority है वहाँ के लोगों को अपना बसेरा खड़ा करने के लिए ताल पत्री बहुत चाहिए, ताल पत्री की इस समय वहाँ सबसे ज़्यादा जरूरत है तो ताल पत्री हो उनको टिकाई रखने के लिए कुछ बंबू चाहिए, कुछ बास चाहिए उसके टुकडे चाहिए, तो ये third priority और last priority जो मैं मानता हूँ वो ये कि ये आप जानते हैं कि हमारे देश के सभी वैज्यानिक ये कह रहे हैं कि ये कच्छ का जो इलागा है वो highly seismic zone है भारत सरकार ने इसको zone 5 declare किया, zone 5 माने सबसे ज़्यादा sensitive जहाँ पर सबसे जल्दी भूकम पा सकता ऐसे ही एक zone 4 है, zone 3 है, zone 2 है, zone 1 है zone 1 में क्या आता है पूरा करनाटक, करनाटक के साथ केरल, ये zone 1 है जहाँ पर कभी भी भूकम पाने की संभावना सबसे कम है zone 2 उससे ज़्यादा sensitive है, फिर zone 3 उससे भी ज़्यादा sensitive है zone 4 उससे भी ज़्यादा और zone 5 तो highly sensitive है तो zone 5 में एक तो पूरा कच्छा आता है, गुजरात का कुछ इलाका आता है फिर उसके अलावा आसाम, नागलेंग, मिजोरम, मनीपूर, त्रिपुरा ये पूरा का पूरा जो हिमालें बेल्ट है और उत्तर प्रदेश का इलाका, जिसमें उत्तरकाशी, पौडी, चमोली, गड़वाल वगएरा वगएरा ये zone 5 में पूरा आता है, अगर आप भारत का नक्षा देखेंगे, तो हिमाले की चोटी से लेकर और इधर पश्यम की ये जो पूरी बेल्ट है, कच्छ तक की ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है भूकंप के लिए तो जो लास्ट आपरेशन हमें करना चाहिए, हम सब को मिलकर उसमें आप हम सब शामिल हों वो ये कि इस पूरे इलाके में एक बड़े पैमाने पर जन जागरन का काम, मास अवेकनिंग काम, वो किस चीज के लिए कि घर कैसा बनाएं ताकि अगले भूकंप से बचें, मेरा ऐसा मानना है कि लोग भूकंप से नहीं मरते, अपने बनाए हुए घरों से मरते भूकंप लोगों की जान नहीं लेता कभी भी, लेकिन लोगों ने जो अपना आशियाना बनाया है रहने के लिए बड़े मन से, बड़े श्रम से, बहुत सारा पैसा लगा के, उसी आशियाने से मरते मैं कहना ये चाहता हूँ कि ये जो हाइली सीस्मिक जोन होता है, वहाँ पर घर कुछ इस तरह के होने चाहिए, जिनकी छट हलके से हलके मैटीरियल से बनाई जाए अगर इन चीजों का इस्तेमाल करके अगर उनकी छट बनेगी तो अगले भुकमत में मरने वालों की संख्या सबसे कम होगी मैंने आपको कहा कि भुकमत तो वहाँ आने ही वाले हैं, उनको आप भी नहीं रोकसकते, मैं भी नहीं रोकसकता और दुर्भाग्य से इतनी जादा विज्ञान और तक्नीकी प्रगर्थी होने के बाद भी भूकम की भविश्यवानी करना बिल्कुल असंभव है कोई भी वैज्ञानी की ये दावा नहीं कर सकता कि भूकम पर इस तारीक को आने वाला बारिश की भविश्यवानी की जा सकती है गर्मी की भी की जा सकती है भूकम की संभव नहीं तो भविश्यवानी करना एकदम असंभव है और ये highly seismic zone है इसलिए बार बार इसमें भूकम पाने ही वाले है सालों साल ये चलने वाला है तो क्यों नहीं हम हमारे लोगों को इस तरीके से ट्रेंड करें जो उस इलाके में रहते हैं कि भाई तुम्हारा घर कैसा होना चाहिए तो इसका एक बड़े पैमाने पर वहाँ केम्पेन हमको चलाना होगा क्योंकि बिना उसके कोई दूसरा रास्ता है नहीं अभी तो हम मदद कर रहे हैं रिलीफ दे रहे हैं ये तो तातकालिक काम है लेकिन अगर कोई पर्मनिंट काम वहाँ पर करना है हमको तो वो ये हो सकता है कि लॉइन्स कलब की मदद से रोटरी कलब की मदद से या रोटरेक्ट की मदद से या इनरवी की तरफ से या लॉइनेस की तरफ से या आज़ादी बचाओ अंदोलंग जैसे कारिकरता जो लगे हैं पूरे देश में उनकी मदद से उस पूरे बेल्ट में लोगों के बीच में एक बड़ा कैमते निस बात के लिए चले कि आपके जो आशियाने उजड़ गए ठीक है हो गया वो हो गया अभी आगे अपना घर आप कैसे बनाए तो उस संदर्व में में मेरे कुछ मित्रों के साथ जो सीस्मोलाजिस्ट हैं जो भूकंग के विशय के गयाता हैं और उचे पदों पर भारत सरकार में काम करते हैं उनमें मेरे एक बहुत नजदी की मित्र है डॉक्टर नेगी करके रोड़की में हैं वो रोड़की युनिवर्सिटी में सीस्मोलाजिस्ट के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं भारत सरकार को उनसे मैंने अपील की है कि एक पच्चीस पंदे की छोटी सी बुकलेट वो बना रहे हैं वो बुकलेट पहले वो अंग्रेजी में बना रहे हैं फिर हम उसका हिंदी करने वाले हैं फिर हिंदी के बाद उसका हम आसामी भाषा में बंगला भाषा में और इधर जो नौर्थीस्ट का इलाका है वहां समझे जाने वाली भाषाओं में पूरे बड़े पैमाने पर भाषांतरण करके छपाना चाहते हैं और लाखों की संख्या में बिना किसी शुलक के लोगों को देना चाहते हैं अब जैसे कच्छ के एरिया में हम चाहते हैं कि वो गुजराती भाषा में बने आसाम में आसामी भाषा में बने ताकि लोगों को अगली बार ये बात की मन में तैयारी रहे कि अपना घर बनाना है तो कैसा बनाना तो मैं आपसे जो अपील करना चाहता हू मिरव्याक्षान के शुरू में वो ये कि ये जो भूकम पाया है इसमें कुछ मदद तो हम तातकालिक रूप से करें और कुछ मदद ऐसी करें जो पर्मनेंट रिलीफ हो ताकि भविश्य में इस तरह के समाचार सुनने को न मिलें कि भूकम पाया और उसमें 50,000 लोग मर गए आप जानते हैं कि इस भूकम में 50,000 लोग मर चुके हैं एक लाख लोग अभी भी मलबे के नीचे दबे हुए हैं जिनके जिंदा बचकर निकलने की अब कोई संभावना नहीं है माने लगबग देड़ लाख लोगों की कुल मरत्यू होगी जब आप इस रिपोर्ट को फाइनल स्केज में सुनेंगे भारत में ये जो भूकम पाया है इससे बड़ा भूकम एक ही बार आया है वो चीन में आया था चीन का भूकम पाथ से लगबग 40-45 वर्ष पहले आया था जिसमें साड़े आठ लाख लोग मरे थे तो चीन की सरकार ने जो रिहेबिलिटेशन किया अपने उस इलाके में उसका मैंने थोड़ा अध्यन किया है और उस अध्यन मैंसे मुझे दो बाते समझ में आई उन्होंने एक तो तुरंट इमीडियेट करने वाले काम लोगों को खाना देना, भोजन देना, पानी देना, दवा देना वगरा वगरा लेकिन जो दूसरा पर्मनेंट काम उन्होंने किया कि जिस इलाके में भूकम पाया, वहां घरों की डिजाइन उन्होंने ऐसी करा दी है कि उसी इलाके में बहुत बार बाद में भी भूकम पाया लेकिन मरने वालों की संख्या पाच, दस, पंद्र, बीस ऐसी ही रही है एक बार भूकम पाया, साड़े आठ लाक लोग मर गए उस पर से चीन के लोगों के मन में ध्यान में आया, सरकार के मन में आया वैग्यानिकों को समझ में आया, कि अगली बार वहां के घरों की डिजाइन कुछ ऐसी होनी चाहिए कि वो भूकम परोधी हो माने घर गिरे, छट टूटे मरने वालों की संख्या कम से कम हो और आप जानते हैं इसी तरह से जापान नाम का एक देश है वहाँ तो अकसर ही भूकम पाते रहते हैं तो जापान में भी जिस तरीके से घर बनाए जाते हैं जो टेकनोलजी उसमें इस्तेमाल की जाती है वो टेकनोलजी शायद हम हमारे देश के लोगों को समझा सकें और बता सकें वो पर्मानेंट रिलीफ वर्थ होगा शायद उसी का महत तो आने वाली प्यूलियों को समझ में आएगा तो मैं आपसे ये निरेदन करना चाहता हूँ कि चार तरह की मदद आप वहां करें पहली मदद दॉक्टर दवाओं की दूसरी मदद कंबलों की गरम कपड़ों की तीसरी मदद उनको अपना तातकलिक रूप से आशियाना बनाने के लिए तारपत्री वगरा वगरा जो चाहिए उसकी और आखरी मदद ये जो बुक्लेट हम बनाने जा रहे हैं इस बुक्लेट का लार्ज स्केल पर पब्लिकेशन हो दस वीस हजार आप चाप कर दें दस वीस हजार कोई और चाप कर दें पचास अजार आप दे सकें तो पचास अजार दे दें हमें बना कर हम उसको गाओं-गाओं लोगों के बीच में जाकर उनको देना चाहते हैं और इस मुद्दे पर उनका मानसिक तैयारी कराना चाहते हैं एक आखरी बात इससे जुड़ी हुई जो कहना चाहता हूँ वो ये कि चीन की सरकार ने जब अपने प्रांथ में उनके आप भूकम पाया तो जो भूकम परोधी घर बनाए या जापान की सरकारों ने जो अपने यहाँ भूकम परोधी घर बनाए उन घरों को बनाने के लिए डिजाइन कहां से मिला वो मैं आपको कहना चाहता हूँ जब मैं चीन के बारे में अध्यन कर रहा था कि उनका जो सबसे बड़ा भूकम साड़े आठ लाक लोगों की मरत्यू का आपको सुनकर हैरानी होगी कि चाइनीज गवर्मेंट ने और जैपनीज गवर्मेंट ने जो प्लैन बनाया उसमें उन्होंने कहा कि ये पूर्य घर बनानी की प्रेणा महात्मा गांदी के घर से मिली महात्मा गांदी का कौन सा घर? महात्मा गांदी के तीन घर है एक घर उनका पोरबंदर जहाँ पर उनका जन्गुआ आप मेंसे शायद बहुत लोगों ने देखा होगा दूसरा उनका जवानी का घर जहाँ पर वो जवान हुए पढ़ाई की वो राजकोट में धर्मिंद रोड है एक राजकोट में आप मेंसे शायद कई लोग गए होंगे वहाँ पर उनका घर है तीसरा घर महत्मा गांधी का सावर्मती आश्रम वो भी आप मेंसे कई लोगों ने देखा एक आखरी घर और है महत्मा गांधी का वो सेवा ग्राम आश्रम नाकपुर के पास मैं भी सौभागे से वही रहता हूँ इस समय महात्मा गांदी के घर के नजदी की मेरी कुटिया है सेवा ग्राम आश्रम है सेवा ग्राम आश्रम का घर जो महात्मा गांदी का बना हुआ है उसे देखने के लिए मैं आप सब को निमंतर दे रहा हूँ standing offer, आप कभी भी वहाँ आईए, लगे तो कभी आपके lawins club की कोई conference वहाँ जित करिये, मैं आपको वो घर दिखाना चाहता हूँ, दुनिया के पता नहीं हजारों architect आये हैं वो घर देखने के लिए, और सब में उसको एक ही certificate दिया है, कि भूकंप से बचने के लिए और महात्मा गांदी ने उस घर का डिजाइन करते समय जो मन में कलपना की थी, उसका उन्होंने वरणन अपनी एक पुस्तक में किया है, उसकी दो लहिंद में आपको सुनाना चाहता हूँ, गांदी जी ने अपनी पुस्तक में लिखा है, कि मैंने जब ये घर बनाने का फैसला किया, तो उसमें तीन शर्ट मैंने लगाई अपने उपर, पहली शर्ट ही है कि मेरा घर पांसो रुपई में बनना चाहिए, एक रुपया उससे ज़्यादा नहीं लगना चाहिए, पांसो एक रुपई लगा तो मैं कान खीचूंगा कारे करताओं के, 499 लगा तो मुझे खुशी होगी, पहली शर्ट ही है कि घर बनाने में कुल खर्चा 500 रुपई होना चाहिए, और ये बात कब की है, 1936 की, 1936 में गांदी जी का वो घर बनकर तयार हुआ, तो पहली शर्ट ही है कि वो घर पूरा 500 रुपई में बनना चाहिए, दूसरी शर्ट उस घर की ये, कि उस घर को बनाने के लिए जितना भी रौ मिटीरियल चाहिए, वो जहां घर बनता है, उसके 20 किलो मीटर के दाएरे में से ही आना चाहिए, उस गाओं के 20 किलो मीटर के बाहर की कोई भी वस्तु घर में नहीं लगेगी, दू मैं घर के अंदर किसी भी इस्तान पर बैठूं मुझे सीधे आकाश का दर्शन होना चाहिए अब ये तीन शर्तों के आधार पर गांदी जी ने देश के बहुत सारे आर्किटेट्स को बुलाया कि अब आ जाओ और मेरे घर का डिजाइन बनाता है पहली शर्त कि 500 रुपे से ज़्यादा खर्च नहीं होगा दूसरी शर्त कि 20 किलो मीटर आगे का कोई सामान मेरे घर में नहीं लगेगा और तीसरी और आखरी शर्त कि मैं घर में कहीं भी बैठ जाओ जाकर मुझे सीधा आकाश दिखना चाहिए तो जितने भी आर्किटेक्टा है सब फेल हो गए सब ने गांदी जी को कहा कि माफ करिए हम आपके घर का डिजाइन नहीं कर सकते फिर उसमें जर्मनी के कुछ आर्किटेक्टा है जो गांदी जी को जानते थे और उनको मानते भी थे उन्होंने भी बहुत प्रयास किया वो भी फेल हो गए फिर उसके बाद पता चलाया कि कुछ अमेरिकंस आए उन्होंने का हम कोशिश करते हैं वो भी फेल हो गए फिर सबको चिन्ता होने लगी कि ये ढ़र बनेगा भी की नहीं बनेगा सबसे ज़्यादा चिन्ता थी जम्लाल बजाजजी को क्योंकि गांडी जी ने कहा था कि जो 500 रुपया लगेगा वो तुम देने वाले हो तो जम्लाल बजाजजी ने कहा कि बापू आप 500 रुपई की बात करते हैं, मेरा ब्लेंक चेक आपके पास हमेशा पड़ा रहता है, उसमें क्या तकलीफ है, आप जानते हैं, बजाग जी का ब्लेंक चेक हमेशा गांडी जी के पास रहता था, वो जो रकम भरके उसको साइन कर देंगे, वो उनके पास आजाएगी, लेकिन गांडी जी ने का कि वो ब्लेंक चेक तो देश के लिए, मेरे लिए जो घर बनता वो 500 रुपई, तो ये तुम्हें देना है इसकी विवस्था, तो जब सब आर्किटेक्ट फेल हो गए, परिशान हो गए, बजागी को बहुत तकलीफ हो गई, अब वो कहने लगे कि फिर बापू घरवर बनेगा नहीं बनेगा, एक जोपड़ा बना लो यहाँ पर, तो गानदी जी ने का कि अच्छा थी कि मैं कोशिश कर पाँ, तो इदों ने अपने घर का डिजाइन तयार किया, और वो डिजाइन जो वो चाहते थे वो बन गया, आप कभी भी आईए, उस घर को देखने के लिए, वो आज भी सुरक्षित है, उस घर में जितना भी राव मेटीरियल लगाया गया है, वो सब सेवा ग्राम से 20 किलो मीटर दूर के गाउं से लाया गया है, दूसरा उसमें कोई भी मेटीरियल ऐसा नहीं लगा है, जो 20 किलो मीटर से आगे जाकर लाना पड़ा हो, और उस घर को बनाने का कुल खर्चा 499 रुपए 50 पैसे ही आया है, 500 रुपए में भी 50 पैसा बच गया था, और तीसरी शर्प कि आप उस घर में अंदर कहीं भी जाकर बैठ जाएए, आपको सीधे आकाश का दर्शन होगा, तो अब आप पूछोगे वो घर कैसा है, उसी के लिए मैं इंविटेशन कर रहा हूँ आपको कि आप आईए, सेवा ग्राम आश्रम में, कभी आपकी कॉन्फरेंस करिए, उस घर का दर्शन करिए, और एक बार उस घर का दर्शन आप कर लें, तो फिर उसका दर्शन दूसरों को कराईए, ये मैं चाहता हूँ, और वो घर मैं मानता हूँ, की सबसे ज़्यादा वेग्यानिक पद्धिती से बनाया हुआ घर है, दुनिया में एक बहुत बड़ा आर्किटेक्ट हुआ, जिसका नाम था इवान इलीच, उसने गांदी जी के घर के बारे में लिखा है, कि मैंने दुनिया के पचासो सेकुडों, हजारों कंस्ट्रक्शन्स देखे हैं, ऐसा अधुद कंस्ट्रक्शन मैंने मेरे जीवन में देखा नहीं, दुनिया का उस जवाने का बेस्ट क्वालिटी आर्किटेक्ट जो माना जाने वाला आदमी, उसकी ये टिपणी है गांदी जी के घर के बारे में, तो मैं ये चाहता हूँ, ये भूकम्प से जोड़ता है, गांदी जी ने जब घर की निर्मान की रचना की, तो उनको किसी ने कहा कि गांदी जी ये इलाका भी सीस्मिक जोन है, गांधी जी का घर जहांपर है वहाँ भी Tectonic movement होते रहते और वह सीजमिक जोन है तो गांधी जी ने कहा कि मैं इसका ध्यान बराबर रखूँगा कि यह सीजमिक जोन है और उन्होंने घर का ऐसा डिजाइन तयार किया है कि उस इलाके में बार-बार भूकम पाये हैं, ऐसा नहीं है कि उस इलाके में भूकम नहीं आये हैं, गांधी जी के घर को आज तक एक क्रैक भी नहीं आया, आज तक क्रैक नहीं आया, और वो घर बने हुए 1936 और आज 2000, तो आप सोचिए 64 years तो होई गए, उसमें एक पैसा का स टायेंस हैं, मिट्टी के बने हुए, तीसरा बास है, बंबू है, बस तीनी चीजों का उसमें इस्तेमाल किया गया, और वो तीन चीजों से उनका घर बना है, आज तक कभी उसमें क्रैक नहीं आया, आज तक कभी वो गिरा नहीं है, और उसकी जो लाइफ बताते हैं लोग क कि इसकी टोटल लाइफ कितनी होने वाली है, तो मिनिमम लाइफ उसकी लोगों ने कैलकुलेट की है, कि 150 एर्स तो होने ही वाली है, माने उसमें करीब 64 एर्स तो बीट गए हैं, लगबग 100 साल वो घर और रहने वाला, हम लोग वहां सिर्फ इतना ही करते हैं, कि साल में एक गोवर निकाला जाता है, उस गोवर को पानी के साथ मिलाया जाता है, साल में एक बार उसकी पुताई करते हैं, वाइट वाशिंग करते हैं, बस, और उसमें में बैंटिनेंस में कुछ भी भी तो आप कभी आएंगे तो देखेंगे, मैं ये चाहता हूं कि उस घर का जो डि कि हमारे ही किसी व्यक्ति का डिजाइन किया हुआ, वो है, तो ये एक छोटी सी बात, जो व्याख्यान के पहले मैं कहना चाहता था, एक छोटी सी दूसरी बात और, कि मैंने मेरे जीवन में ये सब जो शुरू किया स्वदेशी का काम, ये आज़ादी बचाओ आंदुलन का काम, तो मैं मेरे जीवन में सबसे ज़्यादा प्रभावित महत्मा गांदी से ही हुआ, वैसे तो बहुत लोगों ने मुझे प्रभावित किया, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रभावित महत्मा गांदी ने किया, महत्मा गांदी के जीवन की एक ही घटना ने मुझे सबसे ज daí वापस लोटने के बाद भी दक्षुनियं अफ्रीका गए एक सिलसिले में कॉई केस था उस केसले में उनें साौथ अफ्रीका जाना पड़ा तो वह गए जब सौथ अफ्रीका तो बहकील वैरिस्टर के हैसियत से गए हुआ क्या वह घटना में आपको सुनाना चाहता हूँ जिसने मुझे मेरे जीवन में सबसे ज़्यादा प्रभावित किया गांदी जी पहुंचे वहां एक कोई कमपनी थी वो कमपनी को कोई केस हुआ था वो भारत के ही कुछ लोगों की कमपनी थी तो गांदी जी उनके वकील की हैसियत से वहां केस लड़ने वाले थ तो गांदी जी ने फाइल का अध्यन किया फिर उसने का चे अधालत कहाँ पर है वहां लेकर ज़रा चलो तो गांदी जी की पहली घटना है यह साउथ अफरीका की वो अधालत में पहुंचे आप जानते हैं कि खाटी गुजराती आदमी और गुजरातियों में भी काठिया वाड़ी आदमी तो आप जानते हैं काठिया वाड़ के लोग तो वो पगड़ी बांदे हैं नौ पाँच मीटर लंबा टपड़े की वो पगड़ी बनाते हैं और एक विशेश स्टाइल में उसको बांदा जाता है तो गानदी जी पगड़ी बांद कर अदालत में पहुँच तो गानदी जी ने पूछा तो जजज ने कहा कि आपको ये पगड़ी उतारनी पड़ेगी तब आप यहां बैख सकते हैं और बहस कर सकते हैं तो गानदी जी ने पूछा कि आपको शायद मालूम नहीं है कि ये पगड़ी मेरे शान का प्रतीक है ये मेरी इज़त का प्रती उसे बड़ा अपमान माना जाता है और पगड़ी वही उतारता है जो किसी का गुलाम हो जाता है। मैं आपका गुलाम नहीं हुआ अभी तक। इसलिए मैं पगड़ी नहीं उतार सकता। जज बौखला गया। क्योंकि इतनी हिम्मत से बात कहने वाला कोई आदमी उसके सामने पहली बार आया। तो उसने पूछा कि ये है कौन है तो बताया गया कि केस के सिलसले में ये एक लौइर है जो भारत से आया है तो उनने चाहीँ है कि इसको तमीच सिखानी चाहिए। तो उनके जो बगल का लोयर था जो गांदी जी को लेके गया था उसमें खुस-पुस करना शुरू किया और गांदी जी को समझाया कि बही आप यह उतार दीजे नहीं तो बबाल हो जाएगा गांदी जी ने का कि कुछ भी हो जाए ये मेरे सम्मान का प्रतीज है मैं पगड़ी मैंने अगर उतारी तो ये भारत की पगड़ी उतार दी, ये संदेश पूरी दुनिया में जाएगा, ये मैं नहीं कर सकता। तो उन्होंने का कि फिर कंटेम्ट हो जाएगा, तो जेल जाना पुड़े का तो ठीक है, मैं तो तैयार हूँ जेल जाने के लिए, आप उनसे कहो कि ओड़र करें और मुझे जेल में भेज़, तो जज़ भी परिफ्कान हो, अब वो गए थे केस लड़ने के लिए, और अपना तठे हुए, तो जज़ ने बात को समाथ करते हुए, का कि अच्छा ठीक है, आप ऐसा करिए कि अगर पगड़ी नहीं उतार सकते हैं, तो आप इस अदालत से बाहर चले जाए, तो गांदी जी ने का कि मुझे ये मत जूर है कि मैं अदालत छोड़के चलाए, और गांदी हुआ मिलना चाहिए, मुझे तब मैं बहस करने के लिए आऊँगा, मैं पगड़ी कभी नहीं उतारूँगा, पगड़ी पहन कर ही बहस करूँगा पूरी अदालत, और आप जानते हैं कि गांदी जी ने वो अंग्रेजी कानून बदलवा दिया, अंग्रेजों को कानून ब पहस की, साउथ अफरीका में रहते हुए, पगड़ी पहन करी बहस की, इस एक घटना ने मुझे बहुत प्रभावित किया, घटना बहुत चोटी सी है, अगर गांदी जी चाहते हैं तो समझोता कर सकते थे, और वो समझोता करना बहुत आसान था, लेकिन गांदी जी ने उ आज़ादी का लक्ष अधूरा रह गया होता, एक और ऐसी घटना हुई, वो सुनाने का लालच मेरे मन में आया, क्योंकि महात्मा गांदी को हम श्रदांजली अर्पित कर रहे हैं, एक दूसरी घटना और हुई, जिससे मैं काफी प्रभावित हुआ महात्मा गांदी से, व जो सरबार लोग वहां रहते थे साउथ अफरीका में, उनको भी इजाज़त मिली, कि वो पगड़ी पहन कर बहस कर सकते हैं, तो गांदी जी के सामने एक दूसरी चुनाउती थी, और वो चुनाउती थी वो ये, कि अचानक से प्रेटोरिया में एक कानून बना, प्रेटोर उनको सेकंड ग्रेट सिटीजन ही बना के रखना है, और उसके लिए कानून में ये तैय किया गया कि आप जो भी एशिया से आए हैं, उनको आने के तत्कालबाद रिजिस्ट्रेशन कराना होगा अपना, और वो साउथ अफरीका के उन कॉलोनीज में नहीं रहेंगे, जहां पर वहां के अंग्रेज रहते हैं, उनकी बस्तियां गाओं के बाहर होगी, जैसे हमारे देश में होता है न, अभी भी गाओं में आप जाये तो फ्यूडलिजम जहां पर है, वहां पर जो S.C.S.T. होते हैं, हरिजन होते हैं, उनके घर गाओं के बाहर होते हैं, वैसा ही की बात चली, कि जो एशियन सिटीजन्स हैं, जो एशिया से आने वाले लोग हैं, उनको साउथ अफरीका के लोगों के साथ नहीं रहना है, उनकी बस्तियां गाओं के बाहर होंगी, और उनको सेकंड ग्रेज सिटीजन बनके ही रहना, और आने पर उन्हें रजिस्ट्रेश नहीं हो सकेगा, माने हमेशा आप वहां नौकर बन कर रहेंगे, आप किसी इंडस्ट्री को ओन नहीं कर पाएंगे, कोई बिजनिस आप नहीं चला पाएंगे, ऐसा एक कानून बनाने की तैयारी, अफरीका में, अंग्रेजों की सरकार में की, महात्मा गांदी ने उसको चुन जाना, जो एशिया के रहने वाले लोग हैं, उनको मुबलाइज करना, ब्रिटेन की सरकार के खिलाफ उनको खड़ा करना, और इस कानून को रुकवाना, तो वहाँ पर जो मुसल्मान समुदाए के लोग थे, उनमें जाकर उन्होंने कहना शुरू किया, हिंडू समाज के ल दस हजार लोग आए, इस्त्री, पुरुष, बच्चे, उसमें हिंदू भी, मुसल्मान भी, पारसी लोग भी कुछ वहाँ पर थे, वो भी सब इकटे हुए, और उन सब के सामने कानून ने कहा कि हम सबको संकल्प करना है, कि ये कानून हम नहीं बनने देंगे, बले ही हमें इसके लिए जेल में जाना पड़े, बले ही इसके लिए मार खानी पड़े, बले ही इसके लिए मर जाना पड़े, ये अपमान जनक कानून तो हम नहीं बनने देंगे, उस सबहा में प्रस्पाव पारित हुआ, सबहा ने महात्मा गांदी को अपना नेता मान लिया, और महात जादन में रहने वाले जो भारतिय लोग थे उनको मॉबिलाइज किया और उनका मॉबिलाइजेशन जब बहुत बड़े पैमाने पर हुआ तो महात्मा गांदी ने एक ड्राफ्ट बनाया और वो ड्राफ्ट ब्रिटेन के राजा को इसामने उन्होंने पेश कराया जिसमें उ बहुत तेड़ा है अगर आपने इसकी बात को नहीं माना तो यहीं सब्त्याग्रे करने बैठ जाएगा लगना और इसको मरने से बिल्कुल डर नहीं लगता अगर आपकी पुलिस आएगी गोली चलाएगी तो इसको मरने में तो एक मिनट का संकोच नहीं है इसलिए आप ज सुपी का अध्यन करके मुझे रिपोर्ट देगा तब तक महत्मा गांदी से तब तक महत्मा गांदी नहीं बने थे वो मोहंदास करमचन गांदी थे तब तक मेरा निवेदन है कि मोहंदास करमचन गांदी कोई अगला कदम ना उठाए तो उन्होंने कमीशन बनाया कमीशन की रिपोर्ट आई, कमिशन की रिपोर्ट लिखने वाले लोगों ने कानून का समर्फन किया, क्योंकि उसमें सब गोरे अंग्रेज ही बैठे हुए थे कमिशन में, तो फिर सरकार ने ये बहाना करना शुरू कर दिया, कि अभी तो ये कानून हमें बनाना ही पड़े था, क्यो जो लोग हैं वो तो सब अंग्रेज हैं, उनको हमारे दर्द का क्या अंदाजा, अगर हमारे भारतिये लोग कमिशन में होते और वो रिक्मंडेशन करते तुम्हें मानता, तो गान्दी जी ने कमिशन की रिपोर्ट को रिजेक्ट कर दे, फिर जगला चलता गया, चलता गय तो गान्दी जी को लगा कि अभी बहुत बड़ा पब्लिक प्रेशर बनाने की जरूरत है, तो उन्होंने कॉल दिया, साउथ अफरीका में वापस लोटके और कॉल ये दिया, कि जो भी लोग साउथ अफरीका में भारतिये या एशिया के किसी भी खंड के रहते हैं, वो कहेंगे, वो ही करेंगे, आप मरने के लिए बोलेंगे, तो हम मर जाएंगे, बोली अब करना क्या है, तो महिलाएं, पुरूश, सब लोग फैक्ट्वियां छोड़कर मजदूर जो काम करते थे गान्दी जी के पास आ गए, गान्दी जी के पास ऐसे करीब उस समय 14-15,000 कार करता है, इकठे हो गए, तो गान्दी जी ने कहा कि हमें एक कूच करना, एक मार्च निकालना, जैसे वो डांडी मार्च उनोन निकाला था भारत में बहुत एपिहासिक, वैसा ही एक मार्च उनोन निकाला साउथ अफरीका में, अब मैं घटना पर आ रहा हूं, जिसमें मु लोगों ने गान्दी जी से कहा कि ये बच्चे बहुत चोटे हैं, अभी क्या करने का इनका, तो उनोन ने कहा जिनके बच्चे चोटे हैं, वो जुलूस से बाहर निकल जाए, तो बहुत सारे लोगों के मन में आया कि अभी गान्दी जी हमको बाहर निकालते हैं, तो उनोन इस फ़स्ट का तो लोगों के होसला आया और होसला आया तो वो सब चले उसी जुलूस में कुछ अंग्रेज भी शामिल थे जो गांडी जी की जासूसी के लिए रखे गए अंग्रेज सरकार की तो और उनकी पूरी रिपोर्टिंग वो लंदन करते थे क्या आप जुलूस ने पारे में एक वाक्य लिखा वो मैं आपको सुनाना चाहता हूं उन्होंने कहा कि मैंने मेरे जीवन में जितनी भी सेवा थी है ब्रिटिश गवर्मेंट की उसमें ये पहला जुलूस में देख रहा हूं जिसमें इस्तरी पुरुष बच्चे सब एक साथ हिंदू भी हैं मु जाती थी तो कोई भी मैदान में सब सो जाते थी और दिन में कुछ थोड़ा भोजन बना के करते थे फिर रात में मैदान में सोते थे अगले दिन फिर मैदान से चलते थे दूसरे गाओं में दूसरे गाओं से तीसरे गाओं तो हर एक रात करीब ऐसी पंद्रे रातें भी जिसमें इस त्री पुरुष बच्चे सब एक 700 जो अंग्रेजी अधिकारी था उसने कहा कि इस जुलूस के दौरान एक भी दुरगटना नहीं हुई उसका जो इशारा था वो क्या कि 4000 महिलाएं और 6000 पुरुष जिनकी उम्र 20-22 वर्ष से लेकर 45 वर्ष के बीच में हैं कहीं भी कोई दुरगटना नहीं हुई और उसने जब अपनी रिपोर्ट भेजी ब्रिटिश पार्लिमेंट को तो उस रिपोर्ट में उसने लिखा कि जिस आदमी की उपस्तिती मात्र से लोगों के मन में नैतिक ताका संचार होने लगता है वासला पैदा नहीं होती इस्त्रिया भी लेटी हुई हैं और नहीं पाएगी ये उसने रिपोर्ट में लिखके भेज़ दिया तो मुझे उस रिपोर्ट का एक वाकि हमेशा मेरे मन में रहता है कि जिस आदमी की उपस्तिती मात्र से नैतिक ताका इतना उच्छिस्तर लोगों में आ जाता हो कि 4,000 इस्त्रियां और 6,000 पुरुष दिना किसी दुरगटना के एक गाउ से दूसरा दूसरे से तीसरा और 15-17 दिन लगातार चलके चले जाते हों और अंग्रेज सरकार को सरेंडर करने के लिए मजबूर करते हों वो आदमी तो कोई विरला ही हो सकता है तो बाद में जब उनको महात्मा कहा सबसे पहली वार उनको महा महात्मा कहा सुभाष चंद्रबोस ने तो सुभाष चंद्रबोस से जब पूछा गया कि आपने इनको महात्मा क्यों कहा मुहंदास करमचन गांदी से एक दिन सुभाष चंद्रबोस ने उनको महात्मा गांदी बना दिया और आप जानते हैं कि सुभाष चंद्रबोस के मह चल कपट करना हो तो चल कपट करें, हतियार चलाने हो तो हतियार चलाएं, कहीं विदेशों से मदद लानी हो भारत की आज़ादी के लिए तो वो भी लेके आएं, गांदी जी कहते थे कि एक तो उनका सबसे पहला यह आगरे था कि विदेशी मदद भारत की आज़ादी के लि इन अंग्रेजों में कुछ भी ताकत नहीं और तीसरा उनका सिधान्त ये था कि भारत में जो भी आज़ादी आएगी वो सिर्फ आज़ादी तक सीमित नहीं रही होगी पूरा मॉडल बदलना पड़ेगा जो ब्रिटेन का ढाचा है उसको हटा के भारती ये ढाचा लाना लाए तो किसी ने पूछा सुभाष चंडर बोस से ये बात है 1914-1941 जब सुभाष चंडर बोस भारत छोड़कर जाने की तयारी कर रहे थे उसके पहले उन्हों ने उनको महातमा बोल दिया था तो किसी ने पूछा कि आप ये बताईए कि आपने मुहंदास करमचंद गांद है हमारी उनकी मत्भिनता है लेकिन मन्धिनुता नहीं मेरे महत्मागान्दी से मत्भेद यह तो मन्भेद नहीं है इसलिए मैं उनको बहुत उचा मानता हूँ और उन्होंने का कि मैं उनको महात्मा इसलिए कहता हूँ कि उस आदमी की उपस्तती मात्र से मन में नैतिकता का संचार होने लगता हूँ मैं जब जब महात्मा गांदी के पास जाता हूँ मेरे मन में दया, प्रेम, करुणा, अहिंसा ये सारे मूले पनपने लगते हैं पता नहीं उस व्यक्ती में कैसा चुम्बकी आकर्शन है ये सुभाश्य प्रबोस के शब्द में आपको कोट कर रहा हूं पता नहीं उस व्यक्ती में कैसा चुम्बकी आकर्शन है जो उसके सामने जाकर बैठे, भयंकर हिंसा भाव से भरा हुआ, वो भी अहिंसक हो जाता है। कितना ही डैस्पॉटिक हो, कुरूर हो, वो दया और करुणा का प्रतीक बन जाता है। उस व्यक्तिवें ऐसा तो कुछ अद्बुत है। और दक्षुनी अफ्रीका की वो घटना, जो मैंने आपको कही, वो अपने कारिकरताओं को सुनाते हुए, सुबाश्वंद्र वोस ने कहा, कि ये आदमी की तेजस्विता आज से नहीं, उम्र के उस साल से है, जब वो खुद जवान गुआ करता है। तो ये दो घटनाएं, मैं आपको सुनाना चाहता था, मात्मा गांदी जी को श्रदांजनी देते हुए, कि हम इन दो घटनाओं से अगर अपने जीवन में कुछ सीख सकें, तो जरूर सीख है। ये जो महान लोग होते हैं, ये आते हैं, चले जाते हैं। मैंने दुनिया के बहुत महान लोगों की जीवनियां पढ़ी है उसमें रूसों भी शामिल है उसमें तो ये रूस के जो बड़े नेता माने जाते हैं लेओनित ब्रेजनेव से तीछे की प्यूडी के जितने जिनको लेलिन वगरा वगरा बड़ा माना जाता उनको भी जर्मन कि जितने महान हैं उनकी वी जीवनी पढ़ी है मुझे ऐसा लगता है कि पिछले 500 साल के तिहास में दुनिया की धर्ती पर गानभी जैसा व्यक्ति पैदा नहीं हुआ उनकी तीम बड़ी चमता हैं पहली चमता तो जो मैंने कहीं मैतिकता वाली दूसरी चमता हर गलत बात का पूरी ताकत से विरोध करने की गलत को सुईकार नहीं करने की चाहे उसके लिए जान देते नहीं पड़े और तीसरी और अदबुत बात कि कि किसी को प्रेम की शक्ति से जीत लेने की वो कहते थे हतियार की शक्ति से किसी को जीतना क्या है प्रेम की शक्ति से जीत के दिखा और वो उस माननिता के पुजारी थे, भारत की उस माननिता के जो हजारों साल से आई है, कि किसी को हतियार की शक्ती से गुलाम बनाने से अच्छा है कि प्रेम की शक्ती से उसको गुलाम बनाओ. तो ये तीन अदबुत बाते उस व्यक्ती में थी, और एक साथ पूरे व्यक्तितों में ये सब आया उनके अंदर, तो कुछ उनकी ग्रोइंग होई होगी, कुछ उनमें आया होगा, ये तो कुछ विलक्षनी किसम की बात हो सकती है, क्योंकि बच्पन में जो विद्यारती अक का करेक्शन किरा हुआ, वो सब गलत लिग दिया है, उसको क्रोस कर दिया, अध्याफद ने फैल कर दिया है, ये कैसा उमूर खद्याफद, उसको फैल करना चाहिए था, पूरी दनिया को, मात्मा गांदी को फैल किया, तो ठीम है, उससे एक बात समझ में आती है, कि साधर ह सा बच्चा, जूट भी बहुता है, चोरी भी करता है, कभी सिगरेट भी पी लेता है, कभी जाके मास भी खाया उन्होंने, इमांदरी से स्विकार किया, और एक एक बहुत अंदर की बात, जो मैं कहना नहीं चाहता हूं, लोगों को पता चले गांदी जी के बारे में, तो बहुत सारी निसंडरेस्टेंडिंग्स हमारे लोगों की खतब हो जाए, बहुत लोगों ने दुषपरचार किया मात्मा गांदी के बारे में, और एक बहुत बड़ा दुषपरचार उनके बारे में ये था, कि वो हमेशा दो लड़कियों के कंदे के हाथ रखके चलते थे हमारे देश में मात्मा गांदी के बारे में दुषपरचार करने वालों की तो कोई कमी नहीं है, और वो कमी जो नहीं है, क्योंकि सब लोगों को ऐसा लगता है कि गांदी जी को गाली दो तो हम बड़े हो जाएंगे, एक अभी फिल्म बनी है, बावा साथ उम्डेट करके उसमें जो गालियां उनको दी गई है, वो भगवान न करे कोई दूसरा उनको दे, तो आजकल एक फैशन चल गया है गांदी जी को गाली देने का, लंबे समय तक ये फैशन चलाया, कई बहुत सारे लोगों ने, उसमें गांदी जी के विरुद्ध जो बातें बोली गई है उनकी बकरी किस्मिश खाती थी, मकाना खाती थी, छुवारा खाती थी, और महत्मा गांदी सादगी का नाटक करते थी, एक बात उनके विरुद्ध जी बोली जाती है, कि महत्मा गांदी ने बहुत सारे करांटिकारियों को मरवा दिया, बगद सिंग को नहीं बचाया, आथ रखे चला करते थे. तो ये डोतिन बातों के बारे मैं हमारे मन में इस परस्ता आ जा, उस द्रश्टी से में कहना चाहता हूं, कि गांदी के बारे में ये जो दुस प्रचार हुआ, कि वो हमेशा बोल लड़कियों के कंबे पर हात रख रख चला करते थे और उने ते Click कि बात कैसे कर सकते हैं, वो दान्दी की एक घटना बता कर, और साउट अफरीका में जो घटना घटे तो इस दोनों को को रिलेक्ट में करना चाहता हूं, घटना ये है कि मात्मा दान्दी ने बहुत इमानदारी से अपने जीवन की हर बात लिखी, हिंदुस्तान में दुनिय नहीं, माना हो लिखान, हमेशा पाखंड रहा, बले-बले लोगों के जीवन में पाखंड रहा, अब नाम लेके कहने से उससे कोई फाइदा नहीं है, बले-बले लोगों के ठीवन पाखंड रहा, लेकिन गान्दी के बारे में मुझे जो एक अच्छी बात लगती है, वो ह अग्षाद में हरिजन में भी लिख दिया और एंडियन ओमी में एक अख़ार निकालते थे वो साउट अफरीका से उसमें भी लिख दिया घटना क्या है उनके पिताजी का देहां थोने वाला ब्रती शयापर उनके पिताजी है आखरी भी है जीवन की डॉक्टरों ने कह दिया है वेज्जियों ने कह दिया है कि ये बचने वाले नहीं है गांदी जी उनके पास गए हैं उनको देखने के लिए और उस समय तक उनकी शादी हो गई है विवा हो चुका है तो विवा हो कि बहुत उचे प्रतिमान वाला हो बाकी पाखंडियों के बसकी बात नहीं है ये कह पाना गांदी जी ने उसमें इमांदारी से लिखा कि पिताजी की अंतिन सांस चल रही है वेज़ बैठा है सामने और कह रहा है कि अब ये बचने वाले नहीं है उसी समय गांदी जी खेल कर मैं बाहर आया मैंने देखा कि मेरे पिताजी का देहान थो चुका है उसी दिन मैंने ब्रह्मचरी का संकल्ब करने का अपने जीवन में तैकर लिया उसी दिन कि मेरे जीवन के आगे का हिस्सा मैं ब्रह्मचरे से विभाने की कोशिश करूँगा और फिर उन्होंने इमांदारी से लिखा कि उस ब्रह्मचरे को पालने के लिए मुझे बहुत साल लगे मेरी पत्नी को तैयार करने लेकिन मैंने अकेले ब्रह्मचरिका वरत लेने का फैसला किया था बाद मैं मुझे लगा कि ये गलत है अनेतिक है तो फिर धीरे धीरे मैंने मानसिक्ता तैयार की मेरी पत्नी की और एक दिन हम दोनों ने मिलकर संकल्ब कर लिया और उससे आज का दिन जब मैं ये लिख रहा हूँ आज का दिन दुनिया का कोई भी व्यक्ति ये बात मेरी पत्नी से पूछ सकता है जाकर ऐसा आदमी था और उसके बारे में लोग दुनिया वर में अफ़वा उडाते हैं वो दुनियों के कंदे पे हाथ रखके हमेशा चला करता था और उसके बारे में दुनिया के लोग बहुत सारी अफ़वा उडाते हैं कि उसकी बकरी किशमिश खाती थी बादाम खाती थी काजू खाती थी मुनक्का खाती थी कुछ नहीं खाती थी उनकी बकरी साधरन घासी खाती थे ये सही बात है कि गांदी जी हमेशा बकरी का दूद पीना फ़संद करते थे तो किसी ने पूछा कि आप गो रक्षा की बात करते रहे गांदी जी हमेशा गो रक्षा की बात करते रहे और एक बार तो उन्होंने एक भाशन में कहा, यहां मुंबई में, मुंबई के अपने एक भाशन में उन्होंने कहा, कि कोई अंग्रेज अधिकारी मेरे पास आए और ये कहे, कि पहले भारत बचाना है कि गाए बचाने है, तुम दोनों मैंसे तै कर लो, कौन सी चीज पहले बचानी है तो मैं भारत को कुर्बान कर सकता हूं गाय बचानी के लिए मैंने मेरे लिए गाय भारत से ज्यादा प्यारी है और उन्होंने कहा कि अगर मैंने गाय बचा ली तो भारत तो बच जाने ही वाला तो इतने ज्यादा गोरक्षा के समर्थक व्यक्ती थे महत्मा हैं हमेशा बकरी का दूद पीते हैं तो उसका जवाब बहुत सुंदर उन्होंने दिया और वो लिखा भी उन्हें ने का देखो गाय का दूद अमृत है और बकरी का दूद दवा है मुझे दवा की जरूरत है अमृत की नहीं है और आप जानते हैं कि दिनिया के जो वैदे हैं ये जो हमारा पूरा का पूरा आयर वेद है ना उसमें जो बकरी का दूद है वो ट्यूबर कलोसिस की सबसे अच्छी मेडिसिन मानी जाते है अगर कोई टीवी का भयंकर मरीज हो और वो किसी भी स्थिती में ठीक होने की इंटे हैं इतना अच्छी गृवताओरदा है बकरी का दूद तो गांदी जी ने कहा कि मुझे कमजोरी रहती है हमेशा शरीमें आप जानते है कि उनका शरीम कैसा ता क्रश का एकधम शरीर था तो गांदी जीन जीका क़्िए की बीमारियां हैं उनको मैं जानता हूं और मैं गाय का दूद न पीकर बकरी का दूद पीता हूं ताकि मैं जिंदा रहूं और हिंदुस्तान की आज़ादी लाने का काम सतरूप से करता हूं। गाय का दूद को मैं अमरत मानता हूं और अमरत तब दिया जाता है जब कोई अमर होने की आकंचा लेकर आता है। मैं अमर होने की आकंचा लेकर नहीं आया। मैं तो साधरन सा एक काम करने आया भारत की आज़ादी लाने का। उसी काम को करते करते में मर जाओं। ये मेरे जीवन की तमन्ना है। अंतिन दो दिन पहले उन्होंने एक वक्तव किया था। शायद बड़े लोगों को आभास हो जाता है। 28 जनवरी 1948 को उन्होंने दिल्ली में कहा प्रार्थना सवा में कि अगर कोई पागल आग्मी सामने से आकर भी मुझे गोली मारेगा तो मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करूँगा कि आप उसको सद्बुद्धी दो भगवान उसको शद्बुद्धी दे और वही उन्होंने किया अभी बहुत सारे लोगों ने ये बहस करना शुरू कर दिया कि महात्मा गांदी ने मरने के पहले हेराम कहा था या हाइराम कहा था हमारे कितने कूर मगज लोग हैं इस देश में कितने नी मिस्टर के लोग हैं इस देश में जो बहस चला रहे हैं इस बात पर कि गांदी नी को जब बोली लगी तो उन्होंने हेराम कहा या हाइराम कहा इसी में लगे हुए बहस करने में उन्होंने बहुत कुछ कहा है उस पर किसी का ध्यान नहीं है बहुत कुछ किया है, उस पर किसी का ध्यान नहीं है, हे राम कहा कि हाई राम कहा, इसी में बहुत लोग लगें, बहुत सारे संगठनें, जिन्होंने बाकाइदा लिटरेचर बनाया है उस पर, और वो लिटरेचर पूरे देश में बाटा जाता है, और एक खास तरह की मानसिक किता तैयार की जाती है, गांदी जी को गाली देने की, तो मेरा आप से एक ही विदम्र निवेदन है, और वो मैं शायद मेरे कन्विक्शन से कह रहा हूँ, पिछले दस बारे साल, गांदी जी को मैंने बहुत पढ़ा, और उनके तरह से जीने की कोशिश भी कर रहा हूँ, मैंने आज तक मेरा कोई घर नहीं बसाया, आज भी मैं ब्रह्मचारी हूँ और ब्रह्मचरी का पालन करता हूँ, और आगे भी करता रहूँगा, ऐसा मेरा संकल्फ है मेरे मन का, और तीसरा, कोई पारिवारिक संपत्ती में हिस्सा नहीं रखा, मेरे पिता और माता को मैंने बिल्कुल इसपश्ट कह दिया है कि परिवार की संपत्ती में मेरी कोई हिस्सेदारी नहीं हो गई, आपको जो करना है आप उसको कहिए, या करते उसको चाहें तो दान कर दीजे मेरे नाम से किसी को, लेकिन इतना भी मुझे लगता है करने में बहुत तकलीफ आती है, ब्रह्मचरे पालन किया, वो तो बड़ी बात है, वो आसान व्यक्ति के लिए नहीं है, परिवार में रहते हुए ब्रह्मचरे का पालन करना और उस उचाही तक जाना, जिस उचाही की बात उन्होंने अपनी आत्मकता में लिखी है, कि वो जीवन का आखरी दिन था जब प पत्नी भाई बहन की तरह से रहना शुरू कर दे, वो कहते हैं कि ये जीवन का आखरी वो होगा, मुकाम, तो किसी व्यक्ति को कितना उंचा बनना चाहिए अपने जीवन में उसके लिए उन्होंने एक सीमारेखा बना दिया, वो सीमारेखा का पालन उन्होंने किया, परिव इससा है, वो भी है, उनके कहे हुए को, उनके किये हुए को, और उनके बोले हुए को, अगर हम अपने जीवन में दश्वान होगी, मने टैंट, बन टैंट भी अगर हम उतार सकें, तो भारत में बहुत कुछ बहतर होने की संभावना और शक्यता है, इतना गांदी जी को श अपने पढ़े होंगे बार बार सुने भी होंगे उन व्रतों के बारे में गांदी जी ने लोगों से कहा है कि मेरी आप से ये विनंती है कि भारत में जो व्रत मनाए जाते हैं तेओहार मनाए जाते हैं उन में सोमवार का व्रत हो जाता है कभी घस्वतिवार का हो जाता है कभ अगर आप तैज बैक्त नहीं कहना चाहता है और उसमें हस्तक्षिक भी नहीं करना चाहता है लेकिन और मॉढ़ने। और ने कहा है कि व्रत अगर आप कर सकें तू देश के लिए भी करिएैं। एक तो हम व्रत करते हैं मोख्ष खली प्रेयर्वum आनरें JONCE और हमारे जो धर्म शास्त्र हैं या बड़े जो धर्म गुरू हैं, उनकी बात अगर आप सुनें और उसको कभी समझने की कोशिश करें तो हर एक धर्म गुरू या हर एक धर्म शास्त्र ये कहता है कि भारत में जन्म लेने वाले को 84 लाख योनियों में से गुजरना पड़ता है कभी मच्छर बन सकते हैं, कभी मक्खी बन सकते हैं, कभी गाय बन सकते हैं मनश्य बनना बुड़ा मुश्किल होता है और मनुश्य की योनी मिलना तो विरले लोगों को मिलता है उसके बारे में सांख्य दर्शन है वो ये कहता है कि आपने पुराने जन्व में कुछ अच्छे कर्म किये होंगे तो आप शायद मनुश्य बन गए है तो गानवी जी ने उसी दर्शन को आगे बढ़ाते हुए लोगों के सामने ये कहा कि आप अपने मोक्ष के लिए अच्छे काम करें वरत करें धार्मिक माननिताओं का पालन करें वो तो ठीकी है लेकिन देश के कल्यान के लिए भी वरत करिए ये उनका कहना था और उनका ये कहना था कि अगर भारत का कंल्यान नहीं होगा तो आप मेंसे किसी को मोक्ष नहीं मिलेगा बिल्गु इस फश्ट कह दिया ये कहने कि हिम्मत आज किसी धर्मगुरु में नहीं हुई मैंने हिंदोस्तान के इतिहास میں शंकराचारे से लेकर आज तक बहुत सारे धर्म गुर्यों को पढ़ा और काफी को आज के जमाने में सुना भी किसी में हिम्मत नहीं है ये कहने की कि जब तक देश का कल्यान नहीं होगा तुमको मोक्ष नहीं मिलेगा तुमारी आत्मा भटकती ही रहेगी तो देश का कल्यान कर लो तुमारा मोक्ष अपने आप हो जाए और फिर किसी ने गांदी जी से पूछा कि आप ये सब काई के लिए करते हैं अंग्रेजों को भगाना हिंदुस्तान को नए सिरे से खड़ा करना तो गांदी जी ने का ये सब मैं मोक्ष के लिए करता हूँ ये मत कहना कि भारत की आजदी के लिए करता हूँ ये उनका लिखा हुआ वाक्य है ये सब मैं मोक्ष के लिए करता हूँ तो किसी ने का मोक्ष माने क्या कि इश्वर की प्राप्ती तो ईश्वर की प्राप्ती के लिए मैंने ये तै किया है मेरा रास्ता तो कुछने नगया कि इस से ईश्वर की प्राप्ती कैसे होगी तो वो सुनाने लेगए Ho mathematic कासे बारता具 हो जाएगा आजवने के लिए जात खुशाल हो जाएगा अब आप देखिए, इतना बड़ा योगी आदमी, किस बात की कल्पना करता है, हम लोग कल्पना करते हैं न, मोक्ष उनी को सिद्ध होता जो योगी होते हैं, और योगी कौन होता है, जो अपने को दूसरों से उपर उठा लेता है, लेकिन गानदी जी कह रहा है कि मैं अकेला उपर नहीं उठाओंगा, ये सब को अपने साथ उपर उठाओंगा, तब मुझे मोक्ष मिलेगा, इस से बड़ा योगी पुरुष कौन होगा, तो इस योगी पुरुष के जीवन से अगर हम कुछ सीख सकें, वो यही, कि हम अपने आप को ही नहीं, दूसरों को भी अपने साथ उठाएं, और दूसरों को अपने साथ क्यों उठाएं, मैं ऐसा मानता हूं कि महात्मा गांदी की आत्मा भटक रही है, उनको मोक्ष नहीं हुआ है, अगर वो जीवित रहते तो शायद वो काम करते, जो उन्होंने अपने लिए तै किया हुआ था, आजादी आने के त उन्होंने एक दिन सवाल किया कि अब तो आजादी आ गई, और गांदी जी के आदब थी रोज मालिश करवाते थे तेल से, मालिश करवाते थे, तो एक दिन बिरला जी पहुच गे, सेवा गराम आश्रम और गांदी जी की मालिश चलती थी, तो पूछ लिया कि अब मालिश गंशे आमदास, ये लड़ाई हिंदुस्तान की जो है बड़ी लंबी है, अंग्रेजों का चले जाना तो एक चरण है, इसके आगे अभी बहुत सारे चरण है, तो उन्होंने पूचा कि आपका एसिड टेस्ट क्या है, तो उन्होंने का कि देखो जब अंतिम आदमी हिंदु जाए गंधी जी को मारा था, अच्छा ये होता, कि वो महत्मा गंधी के सामने जाकर खुद को गोली मार लेता, वो उसके लिए बहतर होता। उसमें बजाए गांदीजी को गोली मारने के अपने को गोली मार लेनी चाहिए थी वो उसके लिए जादा बहतर होता लेकिन खर ठीक है दोगता होती रहती है और आगे भी होती रहेंगी उसके लिए कभी अफसोस नहीं करना चाहिए हमें ये भी अफसोस नहीं करना चाहिए कि गांदी जी हमारे बीच में नहीं है क्योंकि वो हमेशा लोगों से ये कहते थे कारी करता हूं से कि मैं रहूं न रहूं मेरा जीवन तुमारे लिए संदेश की तरह से है पूरा मैंने मेरे जीवन भर जो किया वो आपके लिए संदेश जैसा है तो गानवीजी के संदेश का अगर हम थोड़ा सा विशलेशन करें और आज की परिस्ति को देखने की कोशिश करें तो मैं ऐसा मानता हूँ कि उनको अभी मोक्ष नहीं मिला है उनकी आत्मा कहीं न कहीं भटक रही है उसके तीन बड़े कारण है कि उन्होंने जब ये कहा था कि भारत का जब अंतिम व्यत्ती आनंद में रहेगा खुशी में रहेगा तो मैं मान लूँगा कि सारे काम पूरे हो गए है वो अंतिम व्यत्ती अभी भी बहुत कुछ चीजों से वंचित है भारत की इस समय आजादी एक करोड़ से थोड़ी उपर हो चुकी है और एक सौरी सौ करोड़ से उपर हो चुकी है एक अरब के लिए 5 रुपया नहीं है 25 करोड लोग ऐसे हैं भारत सरकार के National Sample Survey की रिपोर्ट के अनुसार प्रतिव्यक्ति 5 रुपय नहीं रखते एक दिन में खर्च करने की हैसियत ऐसे 25 करोड लोग है 15 करोड लोग ऐसे हैं हमारे देश में जिनके पास प्रतिव्यक्ति एक दिन में खर्च करने के लिए एक रुपया नहीं है 15 करोड लोग ऐसे है और करीब करीब 10 करोड लोग ऐसे हैं इस समय भारत देश में जिनके पास प्रतिव्यक्ति एक दिन में खर्च करने के लिए 50 पैसा नहीं 25 करोड़ लोगों के पास प्रतिव्यक्ती एक दिन में खर्च करने के लिए 5 रुपया नहीं है 10 करोड़ लोगों के पास प्रतिव्यक्ती एक दिन में खर्च करने के लिए 50 पैसा नहीं है और 15 करोड़ लोगों के पास प्रतिवियत्ती एक दिन में खर्च करने के लिए एक रुपया ले अब पच्चीस और पंदरे चालीस और दस पचास पचास करोड की हमारी बस्ती ऐसी है जिसको न्यूनुकम जरूरत है पूरी करने की कोई व्यवस्था नहीं इसी देश में जहां हम रहते हैं और इन में ये हुम रहा था उडिसा में एक घाओं है उतका नाम है भवानी पटनम है वो गाओं जो है डिस्किक सेंटर रहे कालाहंडी जिले we canлоहं ब्रभी नाम का जिला है भवानी पटनम का गाओं वह अमें एक बार गया उस गाओं को जाते समय सलक के किनारे से जब मैं गाड़ी गारी जा रहा था तो मैंने बूतिन इस्थान ओपर बाजार देखा जहां पर बच्चे बिकने के लिए बैठे थे बच्छों को बेचने के लिए बाजार लगते हैं और बच्छों को बेचा जाता है dalla उसी रेट लिखा हुआ था जैसे लड़का खरीदना है 10 साल से उपर का है तो उसका रेट है 50 रुपए और लड़की खरीदनी है 15 साल से उपर है तो उसका रेट है 35 रुपए 35 रुपए में 15 साल से उम्र के उपर की लड़की आपको खरीद में मिल जाएगी पचास रुपए में दस साल से उपर का लड़का मिल जाएगा जिन इस्थानों पर मैंने ये बाजार लगे हुए देखे वहाँ पर मैंने मेरी गाड़ी रुकवाई और उनको कहा कि भाई ये क्या है तो उनका ये बच्चे बिकने के लिए आते हैं यहां अक्सर इस तरह के बाजार लगते हैं तो मैंने पूछा साल में कितनी बार लगते हैं उनका आप साल की बात कर रहे हैं महीने में पूछे मैं सोच साला कि कभी साल में एक आद बार होता होगा उनने का नहीं महीने में पूछिए कितनी बार लगते अब मुझे क्या हुआ कि एक माँ बाप जो अपने बच्चे को बेचने के लिए बैठे थे प्रतीक्षा करते थे बाजू में बच्चे के गले में तक्ती लटकी थी पच्पन रुपए का उसका रेट था तेरे चौदे साल का लड़का था मैंने उसके बाप को जाके पूछा मेरे साथ एक कारी करता था जो उड़िया भशा जानता है तो मैंने उसको का इसको उडिया भशा में पूछो कि ये अपने बच्चे को क्यों बेचना चाहता है तो उसके बाप ने जवाब दिया कि मेरे घर में खाने को दो समय रोटी नहीं है इसको मैं क्या खिलाओ तो मैं इसको इसलिए बेचना चाहता हूँ कि कोई अमीर आदमी इसको खरीद ले जाए कम से कम खाने के लिए तो रोज देगा इसको बहले ही वो इसको गुलाम बना कर रखे इससे मुझे कोई चिंता ले लेकिन ये ले जाए मेरे घर में से ऐसी स्थती के वहां माबाप है मेरे जीवन में बहुत बड़ा धका उस दिन आया जब मैंने ये दरश्य मेरी आखों से देखा किसी तरह मैं भवानी पटनम पहुँचा जल्दी जल्दी मीटिंग खतम करके उस दिन मेरा दिल नहीं था भाशन देने में किसी तरह भाशन पूरा किया वहां एक दूसरा द्रश्य देखा मैं मेरे भाशन के सुनने के लिए बहुत सारे लोग आये थे करीब करीब 12-1300 लोग आये थे अब वो जो लोग सुनने के लिए आये थे उनमें से कुछ लोग तो आपकी तरह से सामने आकर बैठे थे लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे जो मेरा व्याक्यान सुनना चाहते थे लेकिन ज़ाड के पीछे खड़े हुए थे कुछ जहां व्याक्यान स्थल था वहापे आजू बाजू में लिम्डा के ज़ाड लगे हुए थे तो वहाँ वो खड़े हुए थे उसके पीछे मैंने आयो ज़क को कहा कि देखो भाई ये जो पीछे खड़े हुए लोग हैं जाड़के इनको सामने लाके बिटाओ ना ये पीछे क्यों खड़े हैं जो सब लोग बैटे हैं वो भी आकर बैटे हैं तो उसमें से एक ने कहा कि राजी भाई वो आपके सामने नहीं आ सकते गाउं देखना चाहता हूं और गरीबी क्या है उसका मैं दर्शन करना चाहता हूं मात्मा गांधी जिस अंतिम व्यक्ति की बात कहा करते थे भारत में उसको उच्छे स्थान मिलना चाहिए वो अंतिम व्यक्ति की सिस्थती में रहता है वो जरा मैं देखना चाहता हूं मेर तो मेरे कारीकरताओं ने मेरे दो-तीन प्रोग्रेम कैंसल करके मुझे गाओं में घुमाना शुरू किया तो भवानी पटनम से करीब 30 किलो मीटर दूर में एक गाओं में गया और उस गाओं में जाने के बाद में ये देखने लगा कि कौन सा घर ऐसा है जो अच्छे तरीके से बनाया गया है तो एक भी घर मैंने ऐसा नहीं देखा मेरी आँखों से जहां लकड़ी का कोई दरवाजा लगा हो और एक भी घर ऐसा नहीं था जहां कोई छट रखने के लिए कुछ द्यवस्थित कुछ किया गया हो चट भी क्या है वो जो धान की फसल होती है पैड़ी जब पैदा होता है तो पैड़ी को पैदा होने के बाद जब फसल पक जाती है उसमें से धान तोड़के निकाल लिया जाता है उसका जो फूस बचता है भूसा बचता है उसको डालके तो चट बनी हुई है और उसमें कुछ बंडे बंडे लगे हूँ, बस यही छट है, दरवाजा है नहीं, और कोई भी घर मैंने ऐसा नहीं देखा, जो 10 फिट बाई 15 फिट से जादा का हो, एक घर का जो मैकसिमम एरिया है, वो 150 स्क्वेर फिट, और उसमें 5 लोगों का परिबार, 7 लोगों का पार रहता, घर देखते देखते मेरे मन में ऐसा आया, कि चलो इस गाउं के किसी सरपंच के घर में चले, साइक उसका घर कुछ अच्छा हो देखने लायक हो, क्योंकि मेरे मन में ऐसी कलपना थी कि जो गाउं का सरपंच होता, वो पैसे वाला होता है, कुछ तो उसके पास पैसा होता ही है अच्छा घर बनाके रहता तो सरपंच के घर में गया तो बस इतना ही फरक था सरपंच और बागी घरों में कि किसी भी घर में तो दर्वाजा नहीं था सरपंच के घर में एक फटा हुआ कपड़ा लटकता था वो उसका दर्वाजा था तो किसी ने का देखो यही सरपंच का घर है तो मैंने का अच्छा ठीक है भाई सरपंच को जरा बाहर बुलाओ उससे मुझे कुछ चर्चा करनी है तो मेरे कारिगर दाया पूज़ा क्या चर्चा करनी है तो उसने का कि उसके बारे मैं उससे मैं पूछना चाहता हूँ, यह गरीबी इतनी जादा क्यों है यहांपर, शायद मुझे उससे कुछ ग्यान मिल सके। तो उसने अगा ठीक है मैं बुलाता हूँ तो उसने आवाज दिया उड़िया भाशाम तो मैंने देखा कि सरपंच नहीं आया पहले उसकी पत्नी बाहर आई और जब उसकी पत्नी बाहर आई तो मैंने देखा कि उस बेहन के शरीर पर दो मीटर कपड़ा नहीं था जिससे वो अपने पूरे शरीर को ढख सके दो मीटर कपड़ा नहीं था फिर मैंने उसको कहा कि आप अंदर जाओ अपने पत्नी बाहर बेजो तो वो महिला अंदर गई तब थोड़ी देर के बाद उसका पत्नी बाहर आया और देखते ही मेरी आँखों में आँसु आ गए मैंने देखा कि वो पुरुश वही कपड़ा लपेट कर बाहर आया जिसको उसकी पत्मी लपेटे होती और उस दिन मैंने मान लिया कि महात्मा गांदी की आत्मा को कभी शान्ती नहीं मिल सकती कैसे उनको मोक्ष में लेगा जिस अंतिम व्यक्ती की कल्पना करके वो इस देश में से चले गए वो अंतिम व्यक्ती आज इस इस्थती में है कि 2 मीज़ कपड़ा नहीं अपने शरीर पर पहनने के लिए और एक ही कपड़ा है उसको बदल बदल कर पत्मी लपेटती है और पत्मी लपेटता है पत्मी जब पानी भरने के लिए जाती है तो कपड़े को लपेट कर जाती है पती जब बाजार में कहीं मजदूरी का काम करने के लिए जाता तो पत्नी को अंदर रखके वो कपड़ा लपेट कर बाहर जाता है ऐसी परिस्थिती में हिंदुस्तान के करोड़ों परिवार रहते हैं बारफ सरकार के आकणों के अनुसार अभी हमारे देश में 11 करोड परिवार ऐसे हैं जिन में प्रतिव्यक्ति एक आदमी के पास 2 मीतर कपड़ा नहीं है पहनने को 11 करोड परिवार ऐसे हैं पूरे देश में सरकार के आकणों के अनुसार 13 करोड परिवार ऐसे हैं हमारे देश में जहां की महिलाओं को माताओं को, बहनों को संडास की व्यवस्था नहीं है अपटे घर उन महिलाओं को शोच की व्यवस्थाओं को किसी तरह से पूरा करने के लिए सड़क के दोनों किनारे बैठना पड़ता है और मैं भारत के गाओं गाओं में जाता हूं तो सबसे ज़्यादा कोई मुझे मेरा कारिकरता पूछता है राजी वह आपको सबसे ज़्यादा तकलीफ किस बात से होती है तो मुझे सबसे जादा तकलीफ उस समय होती है कि जब मैं किसी गाओं में घुस रहा होता हूँ मेरी गाड़ी की हेड लाइट सड़क के दोनों किराने पड़ती है और बहुत सारी महिलाओं को उठ जाना पड़ता है मेरी गाड़ी निकल जाने के बाद फिर उनको बैखना पड़ता है उस समय मेरे दिल को सबसे ज़्यादा चोट लगती है और मैं अंदर ही अंदर कुड़ता रहता हूँ घुलता रहता हूँ कि आज़दी के 53 वर्षों के बाद हम 13 करोड परिवारों को संडास की व्यवस्था नहीं दे पाए 11 करोड परिवारों को पहनने के लिए प्रतिव्यत्ती 2 मीटर कपड़ा नहीं दे पाए हमारे हिंदोस्तान में अभी भी कुन परिवारों की संख्या 22 से 23 करोड है थोड़ा liberal estimate अगर लगाया जाए तो कुन परिवारों की संख्या भारत में 25 करोड है तो 25 करोड परिवारों में से 13 करोड इतनी गरीवी में रहते हैं कि ना तो उनके पास पहनने को कपड़ा है ना संडास की व्यवस्था है ना खाने को ठीक से भोजन है दो समय को ठीक से मिलता नहीं कभी मिल जाए तो वो धन्यता मानते हैं अगले दिन इश्वर से प्रार्थना करते हैं कि इसी तरह से मिलता रहे तो एक तो ये भारत का चित्र है और दूसरी तरफ भारत का एक चित्र और है जिसको देखकर मुझे कभी खुननस आती है मन में गुसा भी आता है और वो चित्र है बंबई का दिल्ली का बंगलौर का मद्रास का कलकत्ता का वो चित्र क्या है मेरे मन में जो गुसा पैदा करता है वो ये कि वहां उड़ी साके गाउं में रहने वाला आदमी रोज आठ घंटे हाल तोड मेहनत करता है और उसकी पत्मी को दो मीटर पहनने को कपड़ा नहीं मिलता और यहां बंबई के स्टॉक एक्षेंज में बैठकर कोई आदमी सिर्फ फोन पर हाई हलो करता है और एक दिन में हजार करोड बना लेता तब मुझे खुननस आती है कि यह कौन सी व्यवस्था है जहां हिंदुस्तान का सबसे अंतिम आदमी आठ घंटे मेहनत करे कहीं हार तोड धान लगाए गेहूं लगाए बना लगाए हमारे खाने के लिए पैदा करे उसको खाने को दो समय की रोटी नहीं सबसे ज़्यादा मेहनत होती है खेती के काम में उससे ज़्यादा मेहनत का काम दुनिया में कोई दूसरा नहीं सबसे ज़्यादा इसकिल्ड वर्क है दुनिया में वो खेती का काम है उससे ज़्यादा इसकिल्ड दुनिया में कोई काम नहीं तो उसको आठ गंटे भेंकर मेहनत करने के बाद भी दो समय खाने को ना मिले, पहनने को ना मिले, उसकी पत्नी को संडास के लिए बातरूम ना मिले, और दूसरी तरफ यहां फोन पर कुछ इधर उधर करके, एक एक आदमी एक हजार करोड बनाए, दो हजार करोड बनाए, प पूरी जिंदगी का उनका एक टार्गेट है कि मेरे पास एक हजार करोड की प्रॉपरिटी, किसी ने बना रखा पांच हजार करोड की प्रॉपरिटी, किसी ने बना रखा दस हजार करोड की प्रॉपरिटी, और ये लोग जो एक हजार करोड, दो हजार करोड, पांच हजार क सिक्ताई है जीवन का इतना नंगा सच जो आज Hम अपनी आंखों से देख रहे हैं इसको देखकर अगर सब्सक्त ले सकते हैं तो यह ले सकते हैं कितना री अच्छा आशियना बनाईये और यह अ एक मिनट भी 7.8 स्केल रेक्टर पर आया तो ये सब धुस्त हो जाने वाला क्या करेंगे इसका तो भी जिंदगी का लक्ष है किसी का एक हजार करोड पांच हजार करोड दस हजार करोड तो मुझे लगता है कि ये विवस्था अगर हम बदलेंगे नहीं तो महात्मा गांधी क भी आत्मा को शान्ती मिलेगी नहीं और सिर्फ महात्मा गांधी की आत्मा की शान्ती का प्रश्ण नहीं है आपको भी शान्ती नहीं मिलेगी अगर हिंदुस्तान का एक हिस्सा ऐसा है और दूसरा हिस्सा इसी भारत में मैं देखता हूं कितनी बड़ी विडंबना है 20-25-30 लोग हैं, जिनके हाथ में मूबाईल फोन हैं। बीस-पैप्चिस-Tीस लाइख ह। outbreaks की सब जोड़कर। ती अधिकरे थे आने हैं। नौ करोक लोगों को हाथ में हमने भीक का online भीकरे रहा ह। और बीस-पैज्फिस लाख लोगों के 7.9 हो जाना चाहिए, 10 हो जाना चाहिए, 15 हो जाना चाहिए, कुछ मतलब नहीं है इस growth rate का, कि 9 करोर लोगों के हाथ से भीग का कटूरा अगर आप नहीं निकाल पाते, कोशिश तो ऐसी करिए कि हिंदुस्तान के हर आद्मी के हाथ में mobile phone हो, तब तो उसमें कुछ सार ठकता है, और अगर ऐसा हिंदुस्तान नहीं बना सकते हम, तो ये हिंदुस्तान आपको जिंदा भी नहीं रहने देगा, वो आप भी सोच लीजे इसके बारे, क्योंकि ऐसी व्यवस्ताएं बहुत दिनों तक चलती नहीं है, जिन व्यवस्ताओं में 4-5 करोड़ लोगों के पास तो शायद 1000 करोड़ की प्रॉपरिटी, और 96-97 करोड़ लोगों के पास कुछ भी नहीं इस देश्म, ये व्यवस्ता बहुत दिन नहीं चल सकती, और वो चलेगी नहीं, वो तूटती जा रही है, और ये व्यवस्ता के तूटने के कुछ बड़े कारण है, उन में से एक बड़ा कारण है, हमारा हिंदुस्तान में जो मॉडल हमने बनाया है, डवलप्मेंट का, वो सारा का सारा मॉडल उधार का है, अमेरिका से कुछ उधार ले लिया, यूरोप से कुछ उधार ले लिया दुनिया भर के देशों से उधार लेकर हमने हमनारा डवलप्मेंट का मॉडल बना लिया और इस डवलप्मेंट के मॉडल में हमारा उद्देश ही क्या है हमारा उद्देश है कि परकेपिता इंकम बढ़ती है कि नहीं बढ़ती हमारा उससे भी बढ़ा आज का उद्देश यह हो गया है कि इस डवलपमेंट के मॉडल में परकेपिता कंजम्शन बढ़ता है कि नहीं बढ़ता अभी तो वो income को बाजू में रखके per capita consumption बढ़ाने की बात होती है अमेरिका और यूरोप में जो development का model है उसमें per capita consumption की बात है उसी को पूरी तरह से हमने डिक्टो फालो कर लिया अब per capita consumption बढ़ाने के लिए हम कभी भी यह नहीं सोच पाते कि जब 50 करोर लोगों को जिन्दगी जीने के लिए नियूनतम सुवधाय नहीं बिलेंगी तो कैसे per capita consumption आप बढ़ाएंगे इस देश का अगर उनकी जिन्दगी चलाने के लिए नियूनतम जरूरतें पूरी हो सकती है तब तो per capita consumption की बात हम कर सकते हैं यहां तो कुछ भी नहीं यूरोब और अमेरिका ने ये per capita consumption का जो model बनाया है उसके पीछे एक बड़ी विशेशता है उसको अगर हम समझ लें तो शायद कुछ चीजें समझ में आने लगेंगी और यही कहके मैं यह व्याक्ष्यान पूरा करना चाहता हूँ कि जिस यूरोब और अमेरिका ने ये per capita consumption का model बनाया है उनकी economy की कुछ माननिताएं है और उनकी economy की जो माननिताएं हैं वो economy की जो माननिताएं हैं वो society मैं से निकली उनकी अपनी कुछ social माननिताएं भी है उनके समाज की भी अपनी माननिताएं है जैसे यूरोप और अमेरिका का समाज है वो ये कहता है कि पूरा का पूरा जो व्यक्ति है वो सुप्रीम है बाकी दुनिया में जो कुछ भी है वो व्यक्ति के अधीम है मने दुनिया का जो धाचा है उसमें पेर है पंशी है पौदे है हमारी नदियां हैं, पहार हैं, परवत हैं, जर्ने हैं ये सब व्यक्ति के लिए हैं व्यक्ति सुप्रीम है, बाकी सब उसके नीचे हैं ये फिलोसफी है यूरोप की इसी फिलोसफी का पूरी दुनिया में परचार किया था रूसों ने, रूसों के पहले दिकारते ने, दिकारते के और पहले चलें तो जो दो बड़े दर्शन, दार्शनिक माने जाते हैं जैसे प्लैटो वगएरा वगएरा उन्होंने इसी दर्शन का परचार किया इस दर्शन में से क्या निकला? मनुष्य महत्युका है बाकी सब उसके नीचे है तो मनुष्य सुप्रीम है बाकी सब उसके अधीन है तो मनुष्य चाहे तो प्रकरती का भी नाश कर सकता है मनुष्य चाहे तो दुनिया के दूसरे लोगों को गुलाम भी बना सकता है तो दूसरों को गुलाम बना लेना वो पाप नहीं मानते, दूसरों को लूट लेना वो पाप नहीं मानते, दूसरों को सबसर्वियंट बना लेना में उनको कोई तकलीफ नहीं होती, इस माननिता मैंसे यूरोप बना, इसी माननिता मैंसे अमरीका बना, अब हमने भारत के बा परियावरन है यह जो प्रकर्ति है इस पूरे पर यावरन में जो भी कुछ हम को दिखाई दे रहा है उन में से कोई भी सुप्रीम नहीं है सब बराबर है हम खीटी को, मक्षी को, मच्छर को, गाए को, बैल को, बकरी को, भैस को या किसी भी दूसरी चीज़ को मनुश्य से उपर नहीं मानते सांख्य दर्शन में एक शलोक है और रिग्मेद में भी एक शलोक है दोनों में इस पश्ट कहा गया है कि जो जीव हैं, जो जन्तू हैं और मनुश्य हैं, ये सब समकष हैं, तो हमारी माननता सबको बराबर मानने की है तो हमने बराबरी की माननता रखी है, और उन्होंने मनुश्य को सुप्रीम बनाया है अब हमने चुकि बराबरी की मानिता रखी है इसलिए उसी मेंसे ये कलपना भी निकली है कि बहुत प्रकरती का नाश मत करो क्योंकि प्रकरती किसी मनुश्य के अधीन नहीं है जीव जन्तुओं का नाश मत करो क्योंकि ये जीव जन्तु किसी के अधीन नहीं है बले ही वो कमजोर है या ताकतवर है इसका बहस हमने कभी नहीं चलाया यूरोप और अमेरिका में ये जो economy आई है जिस economy के आधार पर वहाँ सब को चलता है उसका एक basic principle है और वो principle है survival of the fittest आप अगर समझने की कोशिश करो यूरोप और अमेरिका को तो वहाँ एक ही सिद्धान्त है वो सिद्धान्त है survival of the fittest माने जो ताकतवर है उसी को जिन्दा रहने का अधिकार है जो कमजोर है उसको मर जाना चाहिए या ताकतवर का गुलाम बन जाना चाहिए भारत की जो philosophy है वो इसके ठीक उल्टी है भारत की philosophy है survival of the weakest हमने जो philosophy बनाई है वो philosophy है survival of the weakest या बल्कि मैं एक कदम आगे जाकर कहूं तो भारत का जो जेन दर्शन है बौद दर्शन है या जो पारंपरिक हिंदू दर्शन है उन तीनों को अगर एक वाक्य में लाना हो तो हमारी philosophy है survival of the all including the weakest और यूरोप और अमेरिका की philosophy है survival of the fittest हम मानते हैं survival of the all including the weakest और वो मानते हैं कि weakest के लिए कुछ होना तो उनके जो model है उनमें गरीबों के लिए मुफलिसों के लिए बेकारों के लिए मर जाने वाले लोगों के लिए कोई इस्थान नहीं है मरते हैं तो मर जाएं अमेरिका को बनाने में 10-11 क्रॉर रेड इंडियंस मर गए किसी को अफसोस नहीं है इस बात का अमेरिका की इतनी बैवभव तायार करने में दुनिया के करोरों लोगों को लूट लेना पड़ा उसका उनको कोई अफसोस नहीं है यूरोप को इतना भब्य बनाने में दुनिया के पचास थेशों की संपत्ती लूटी गई उनका उनको कोई अफसोस नहीं है तो वो कहते हैं कि जो गरीब है गरीब है बेकार है मुफलिसी वाला उसको तो मर जाना चाहिए जो ताकतवर है उसी को जिन्दा रहना चाहिए तो ताकतवर को जिन्दा रहने का जब सिद्धानत आप बनाएंगे तो उसमें से निकलेगा कॉम्पटीशन और कमजोर से कमजोर को जिन्दगी बिताने का अधिकार आप देंगे तो उसमें से निकलेगा कोपरेशन भारती जो सब्विता है वो कोपरेशन प्रधान है अमेरिकन और यूरोपियन जो सब्विता है वो कॉम्पटीशन प्रधान है अब हम फस गये हैं कॉम माननिता हमारी competition वाली है. और रहने की जगे cooperation वाली है. कैसे चलेगी यह व्यवस्ता। और चु़कि हमने competition प्रधान माननिता को अपने दिमाग में भर लिया और यह माना कि बीना competition के development नहीं होता। मैं यह कहता हूँ कि भारतियता में बीना cooperation के development नहीं हो सकता। तो हमने क्या किया कि कॉंपुटिशन प्रधान माननेताओं की चीज़ों को तक्णिकी को और उनके संसाधनों को लेना शुरू किया और जबर जस्ती उसको कोपरेशन प्रधान सुसाइटी में इंप्लिमेंट करना शुरू किया उसमेंसे ये निकला है जो आज हम देखते हैं कि 20 लाक लोगों के हाथ में मुबाइल फोन 9 करोना लोगों के हाथ में भीक का कटोरा 34 करोना के पास 1000 करोना की प्रॉपरिटी और 96-97 करोना के लिए भी नहीं ये इसी मेंसे निकला है अब हमारे सामने प्रश्नीय है के हम करें किया? तो महात्मा गांदी को अगर सची शर्दांजलियम देना चाहते हैं, तो ये करें, गांदी जी कहते थे किसी भी देश की economy उस देश की मान्lica'ों के आधार पर अगर बनेगी तो sustainable होगी और उस देश की मान्lica'ों के विरुद्ग की प्रधानता होगी competition की नहीं अगर हमको operation की प्रधानता के आधार पर काम करना शुरू करें तो ये जो दिखाई दे रहा है भारत इसको 20 साल में हम बदल सकते हैं बहुत मुश्किल नहीं और इस भारत को अगले 20 से 25 सालों में बदल देने के लिए मैंने एक plan तयार किया और वो plan अगले 25 वर्षों के लिए तयार किया और मैं चाहता हूँ कि अगले 25 वर्षों तक इस plan पर हम सब लोग अगर काम करें तो 25 वर्षों के बाद हमारी जो नई प्यूडी जवान होगी जैसे ये सामने कुछ बच्चे मुझे दिखाई दे रहा हैं ये शायद उस भारत के बारे में जो गांदी जी ने कभी सपना देखा था रह सकेंगे ऐसे भारत में और उसको और बहतर बनाने के लिए काम कर सकेंगे आप पूछेंगे राजी भाई ये पच्चीस साल की जो योजना है इसके कुछ सूत्र आप बता दीजे दो तीन सूत्र बता के मेरा व्याख्यान में पूरा करता हूँ सबसे पहला सूत्र ये है कि हमारे देश में ये जो कॉम्पटीशन घुज गया इसमें से बाहर निकलना है हमको तो कॉम्पटीशन से बाहर निकलने के लिए दूसरा विकल्ट क्या है कोrisION में जाना है तो कोईपरेशन के लिए क्या करना है हरे एक व्यक्ती दूसरे की मदद करे मैं रहता हूँ मेरा कोई पडोसी है वो मुझसे नीची इस्थती में है तो मैं उसकी मदद करूँ उसका कोई पडोसी है वो उसकी मदद करे उसका कोई पडोसी है वो उसकी मदद करे अब आप पूछोगे कि मदद कैसे करें खेराद दें क्या उसको पैसा दें क्या भीग दें भीक नहीं चाहिए उसको, खेरात भी नहीं चाहिए उसको, उसको सम्मान जिनक जिम्विंदगी बिताने के लिए कुछ जरूरते हैं, वो पूरा करने के लिए आपका सहयोग चाहिए, तो आप कैसा सहयोग कर सकते हैं, मैं आपसे निवेदन ये करना चाहता हूँ कि आप जिस अपसे एड नहीं चाहिए ठेड चाहिए सबाइब यह जो हमारे मन में गुज गया नहीं कि हम एक देते रहें तो मत कुछ नहीं उनको ट्रेड चाहिए बहुत कुछ लोगं बनाते हैं हमारे देश नहीं लेकिन हम उसको इसलिए नहीं खरीदते कि वहна on और आयात होके बहुत कुछ आता है हम उसको इसलिए खरीपते हैं कि वो competition प्रदाने चाइना से माला रहा है अन्दुन भिकरा गंबई के बाजार के वो competition प्रदाने क्यों प्रदाने क्यों कि एक रुपए का cell भिकरा है ले लो वाई टॉर्च भिकरा है ये 5 रुपए की 10 रु वाला माल इतना सस्ता क्यों मिल रहा है चीन से आने वाला माल इसलिए सस्ता मिल रहा है सबसे बड़ी बात कि उनके हाँ कोई democracy नहीं है पूरा का पूरा डिक्टेटर्शिप है डिक्टेटर्शिप इस तरह का है कि कोई मजदूर दिन भर काम करे और उसको 10 रुपए भी तो वो बहुत सारे ऐसे लोगों से उत्पादन कराती है जिनको एक पैसा भी नहीं देती जैसे चीन की जेलों में बहुत सारे कैदी बंद हैं वो सारे कैदियों से production कराय जाता बदले में एक धेला उनको नहीं दिया जाता और दूसरा चीन में ये संकल्प किया है कि वाला माल दुनिया के किसी भी देश में एक्सपोर्ट होगा उस पर लोकल टैक्सिस भी माफ तो एक तो लोकल टैक्सिस माफ कर दिये बिजली बहुत सस्ती कर दिये आप हिंदुस्तान में एक फैक्टरी चलाते हैं इस समय आपको चार सारे चार रुपर यूनिट देना एक बेल टकापर चीम में आपको अब जो डॉलर का लोन मिल सकता अगर एक्सपोर्ट करना है आपकी फैक्टरी अगर एक्सपोर्ट औरियंटेड है तो फिर उन्होंने बिजली भी कम की हुई है लेवर उनके यहां बहुत सस्ता है और कोई लेवर लॉन नहीं है आज कान प कोई बेच रहें कितने सस्ता को दूसरे बेचें आप 10 रूपाए में बैटरी बैच रहें वो फे Mitte में वेच आप 2 रूपई पर आजाए तो और बेड़न्य К diver si को मैस्ति Oke Tá आता हूं आप अगर कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान में हम सारे इंडस्ट्रीज को इस तरह से री स्ट्रॉक्चूर्ड करें कि हिंदुस्तान में भी बैटरी एक रुपई की बितने लगे तो चीन वाले 50 पैसा कर देंगे उसका फिर आप कोशिश करोगे चलो हम भी 50 पैसे और ले लो मैं आपको सिर्फ एक ही बात समझाना चाहता हूं कि कॉम्पटीशन की कोई लास्ट लिमिट नहीं होती है इसलिए ये कॉम्पटीशन के चक्र में ना फसें इसमें से निकल कर कोपरेशन में जाएं तो क्या होगा कि वहीं मेरे देश में बनता है मेरा कोई पढो मेरे पढूशी को व्यापार मिलता एगर हम हुए को रोजगार दे सकें इसके लिए कोई कोब परेशन की नूं ही पूरे देश चला है तो इसमेंसे हिंदुस्तान मिकल आयएगा जहां फस गया है पूरा का पूरा देश और ये जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ ये पिछले दस वर्षों से बहुत जादा सोचने के बाद मुझे समझ में आया कि हम competition में फस गए cooperation वाले लोग competition में फसेंगे तो ना तो वो competition कर पाएंगे ना cooperation कर पाएंगे और competition वालों के सामने अगर आप खड़े हो जाएंगे तो उनकी कोई limit नहीं है ना चीन की कोई limit है ना यूरोप के लोगों की कोई limit है आप उस limit को कभी cross नहीं कर पाएंगे तो वापस लोटें और अपनी cooperation की दुनिया में चलें और cooperation की दुनिया क्या फिर repeat कर रहा हूँ कि अगर आपके गाओं में कुछ माल बनता है उसको पहले खरीद है cooperation ये है आपके गाओं में नहीं बनता बाजू के किसी गाओं में बनता है उसको खरीद है वो cooperation आपके दो गाओं के बाजू में नहीं बनता किसी जिले में बनता है उसको खरीद है वो कोपरेशन है और जिले में भी नहीं बनता मेरे किसी प्रदेश में बनता है उसको खरीद है वो कोपरेशन है प्रदेश में भी नहीं बनता भारत के किसी दूसरे प्रदेश में बनता है उसको खरीद है वो कोपरेशन है तो ये कोपरेशन की भावना अगर हम समझ पाए तो मैं वानताओं कि भारत की पूरी व्यवस्था को बदलने के लिए ये एक बात काफी है और कोपरेशन की दुनिया में हम अगर वापस लोट आए तो हिंदुस्तान की ये गरीवी भुकमरी बेकारी सब हम दूर कर सकते है और गरीवी भुकमरी बेकारी को दूर कर पाए तो शायद अपने लिए भी और महात्मा गान्दी की आत्मा के लिए मोक्ष की परिस्थतियां बना सकते है तो मोक्ष की परिस्थिती बनाने के लिए सिर्फ मैं इतना ही कहना चाहता था गांदी जी ने ग्यारे वरत दिये उन्में से एक वरत है स्वदेशी वो स्वदेशी का वरत इसी कोपरेशन के सिद्धान पर पिका हुआ है तो आज आप इस हॉल से जब उठकर जाएं तो अपने मन में ये संकल्प लेकर जाएं कि गांदी जी ने जो स्वदेशी का वरत हमें दिया कोपरेटिव सुसाइटी बनाने के लिए वो सुसाइटी बनाने के लिए हम हमारे जीवन में स्वधेशी का संकल्ब करेंगे और इन विदेशियों का बहिश्कार करेंगे वस्तूओं के इस तर पर जब आप बहिश्कार करने का संकल्ब कर लेंगे तो अपने जीवन में ऐसा कुछ करिए कि गल्वती से भी कोई चाइनीज प्रॉडक्ट मत खरी दिये उसकी जगे कोई भारतिय वस्तू ही खरी दिये कोई कहेगा कि राजी भाई वो तो सस्ता है हमारा महेंगा है तो कोपरेशन की भावना से खरी दिये ना कि कॉम्पूटिशन की भावना से भले ही हमारे देश का कोई प्रॉडक्ट महेंगा है लेकिन ये मानकर खरीदिये कि ये प्रोड़क्ट खरीदने से मैं किसी गरीब आदमी को रोजगार दे रहा हूँ ये प्रोड़क्ट खरीदने से मैं किसी को व्यापार दे रहा हूँ ये प्रोड़क्ट खरीदने से जहां शीन्ग तिल निकलता था नारियल का तेल निकलता था वो सब लिखर बंदें क्योंकि विदेशी पाम तेल विक रहा ओप Regent कि क्वंपोटीशन में के क्या है 20 रुपए लीटर का हमारा जो मुंफली का तेल है शंग तेल हं नहीं बख रहा है क्योंकि eg 40 रुपै लीटर का तो कॉमपोटीशन में चलके पाम तेल हमखरीद रहें सब इंडस्ट्री जो बंदो रही है टेक्स्टाइल इंडस्ट्री भी बंदो रही है कोरिया से कपड़ा आ गया ताइवान से आ गया सिंगापूर से आ गया हॉंग कॉंग से आ गया और वो कपड़ा छे सात रुपए मीटर में मूलगी जेठा यहां मुंबई में बंद और टेक्स्टाइल में नहीं बंद नहीं है पूरा गापूरा यह जो पावर लूम चलाने वाली इंडस्ट्री बंद हो चुकी है आप जाओना विवंडी में तीन लाख पावर लूम्स बंद पड़े विवंडी में इसी परेसे विदेशी सीमेंट कॉस्मेटिक्स के सामाना अभी तो सरकार एक अप्रेल से इस कॉंपुटिशन को और बढ़ने जा रही है एक अप्रेल सन्थ 2000 एक के बाद सरकार कह रही है कि बाहर से आने वाली कोई बस्तू पर कस्टम ड्यूटी नहीं होगी जीरो कस्टम ड्यूटी और बाहर से आने वाली कोई भी बस्तू पर क्वांटिटेटिव रिस्टिक्शन्स भी नहीं होंगे तो क्वांटिटेटिव रिस्टिक्शन्स हटा देंगे कस्टम ड्यूटी पूरी विड्रो कर लेंगे तो विदेशी माल बिखेगा इंदुस्तान में दस रुपए किलो, स्वदेशी माल होगा पचास रुपए क súper लुपए किलो तो लोगों के मन्ने क्या है? कॉम्पोटीशन बिठा दिया आना तो वो कहेंगे कॉम्पोटीशन करो अब competition होता है दो बरावर के लोगों में आप इस बात को ध्यान कर लिए अगर चीन का कोई माल भारत में आकर बिकता है और चीन में उस माल का उत्पादम करने के लिए 90 पैसे यूनिट की बिजली है डेवल टका के रेट पर उनको ब्याज डेवल टका के बियाज पर अबजो डॉलर का लोन है और 100% एक्सपोर्ट की सबसिडी है तो अगर यही फैसलिटीज भारत में नहीं है तो कैसे competition करेंगे यूरोप और अमेरिका की company आ रही है अमेरिका में जानते हैं maximum rate of interest system है साड़े चार टका तो साड़े चार टका के रेट पर अब जो डॉलर का लोन वो लेकर आएं और हिंदुस्तान के किसी उद्ध्योपती को करज लेने के लिए कम से कम तो 12, 13, 14 टका बियाज देना पड़े तो 1,5 टका का बियाज और साड़े चार टका का और यहां का बियाज 12 टका, 13 टका, 15 टका का दोनों में कभी कॉम्पूटिशन होगा क्या विदेली कमपनियां आती हैं उनको 10 साल के लिए टेक्स हॉलिडे और आपके उपर 43 डिपार्टमेंट बिठा दिये सरकार में जो रोज आपका खून पीने से हिंदुस्तान में एक फैक्टरी आप चलाईए एक दिन मैं हिसाब जोल रहा था 43 इंस्पेक्टर आते हैं अगर कोई पर्मनिंट काम वहाँ पर करना है हमको तो वो ये हो सकता है कि लॉइन्स कलब की मदद से रोटरी कलब की मदद से या रोटरेक्ट की मदद से या इनर्वी की तरफ से या लॉइनेस की तरफ से या आजदी बचाओ अंदोलंग जैसे कारिकर्ता जो लगे है पूरे देश में उनकी मदद से उस पूरे बेल्ट में लोगों के बीच में एक बड़ा कैम्पे निस बात के लिए चले कि आपके जो आशियाने उजड़ गए ठीक है, हो गया वो हो गया अभी आगे अपना घर आप कैसे बनाए तो उस संदर्व में में मेरे कुछ मित्रों के साथ जो सीस्मोलाजिस्ट हैं जो भूकंग के विशय के ग्याता हैं और उंचे पदों पर भारत Σरकार में काम करते हैं उन में मेरे एक बहुत नजदी की मित्र है डॉक्टर नेगी करके रोलकी में हैं वो रोलकी उनिवर्सिटी में सीस्मोलाजिस्ट के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं भारत Σरकार को उनसे मैंने अपील की है कि एक 25 पन्ने की छोटी सी बुकलेट वो बना रहे है वो बुकलेट पहले वो अंग्रेजी में बना रहे हैं फिर हम उसका हिंदी करने वाले हैं फिर हिंदी के बाद उसका हम आसामी भाशा में बंगला भाशा में और इधर जो नौर्थीस्ट का इला के एरिया में हम चाहते हैं कि वो गुज़राती भाषा में शीरा है आसामें आसामी भाषा में बने ताकि लोगों को अगली बार ये बात की मन में तयारी रहे कि अपना घर बनाना है तो कैसा बनाना है तो मैं आपसे जो अपील करना चाहता हूँ मिरव्याख्यान के शुरू में वो ये, कि ये जो भूकम पाया है, इसमें कुछ मदद तो हम तातकालिक रूप से करें, और कुछ मदद ऐसी करें जो पर्मनेंट रिलीफ हो, ताकि भविश्य में इस तरह के समाचार सुनने को न मि हैं कि भूकम पाया और उसमें 50,000 लोग मर गए, आप जानते हैं कि इस भूकम में 50,000 लोग मर चुके हैं, एक लाख लोग अभी भी मलबे के नीचे दबे हुए हैं, जिनके जिंदा बचकर निकलने की अब कोई संभावना नहीं है, माने लगबग 1.5 लाख लोगों की कुल मरत्यू होगी जब आप इस रिपोर्ट को फाइनल स्केज में सुनेंगे, भारत में ये जो भूकम पाया है, इससे बड़ा भूकम एक ही बार आया है, वो चीन में आया था, चीन का भूकम पाच से लगबग 40-45 वर्ष पहले आया था, जिसमें 8 लाख लोग मरे थे, तो ची पाना देना, भोजन देना, पानी देना, दवा देना वगरा वगरा, लेकिन जो दूसरा पर्मनेंट काम उन्होंने किया, जिस इलाके में भूकम पाया, वहाँ घरों की डिजाइन उन्होंने ऐसी करा दी है, कि उसी इलाके में बहुत बार बाद में भी भूकम पाया, लेक है यह कि वो भूकम पूरोधी हो मह फोर्जाशर नहीं हो रहा है अच्छाःर यह गाटार आ रहे ह vídeo मर गए हैं लेकिन जीवृत बच गाएं वह माइग्रेट कर गाएं अंजार में मैंसे कर गए हैं बचाओ मैंसे कर गए हैं तो migration ज्यादा होने के कारण वहां जिनको आप relief देना चाहते हैं वो लोग नहीं माने जो पात्र है relief लेने के वो इस समय वहां पर उपलब्द नहीं तो हो क्या रहा है कि आप जो भी मदद भेज़ते हैं आर्मी ओफिसर्स उसको रख लेते और वो कहते हैं कि आप मदद छोड़के चले जाए तो मुश्किल अभी ये आ रही है तो मेरा आप से विनम्र निवेदन है कि अगली बार जाप जो भी मदद भेज़ें जो आपने बेज़ दिया वो तो बेज़ दिया लेकिन नेस्ट उसमें आप दो बातों का ध्यान रखें कि ये जो राज़कोट से आप मदद बाटना शुरू करें राज़कोट को केंदर बनाएं वहां से चलें भुज़की तरफ तो रास्ते में मैंने बताया है 20 से 50 किलो मीटर तक अंदर है कुछ गाओं में रोड से 10-15 किलो मीटर के अंदर है तो इन गाओं में इस समय सबसे ज़्यादा मदद की जरूरत है क्योंकि वहां कोई नहीं पहुँच रहा है और उन गाओं का नाम म्यूज में भी नहीं है तो आप जो नेक्स्ट अपना ट्रिप भेजेंगे उसमें चाहे डॉक्टर्स हो चाहे मेडिसिन्स हो चाहे कंबल हो या कुछ दूसरी सामगरी हो वो उन गाओं में जरूर भेजने की कोशिश करें जहां पे कोई नहीं पहुँच पा रहा है थोड़ी तकलीफ होगी आपको वहाँ तक जाने में क्योंकि वो रोड्स बहुत अच्छे नहीं है में रोड्स तो जहाँ है लेकि अंदर गाओं में जब जाएंगे तो रोड्स बहुत अच्छे नहीं है लेकिन सबसे जादा मदद इस समे उन्हीं को चाहिए तो एक तो मैं आपसे ये अपील करना चाहता हूँ दूसरा अपील ये करना चाहता हूँ कि इस समय medicine first priority है medicines और doctors first priority second priority वहाँ पर कंबलों की है कंबल सबसे ज़्यादा चाहिए और नए कंबल चाहिए पुरानी कंबल ना भेजे जैसे कुछ लोगों की प्रवर्ती होती है कि घर में पुराना कोई कंबल है पुरानी रजाई है वो दे दिया वो किसी से ना ले नया कंबल ले नई रजाई ले गादी अगर ले सकें तो वो भी वहाँ बहुत ज़रूरी है इस समय तो सेकंड मोस प्रायोरिटी है कंबल गादी और रजाई और थर्ड प्रायोरिटी है गरम कपड़े उनी कपड़े वो स्वेटर हो सकते हैं जर्सियां हो सकती हैं कुछ भी वूलन वहाँ चाहिए शौल चाहिए काफी बड़ी संख्या में थर्ड प्रायोरिटी है वहाँ के लोगों को अपना बसेरा खड़ा करने के लिए ताल पत्री बहुत चाहिए ताल पत्री की इस समय वहाँ सबसे ज़्यादा जरूरत है तो ताल पत्री हो उनको टिकाई रखने के लिए कुछ बंबू चाहिए कुछ बास चाहिए उसके टुकड़े चाहिए तो ये थर्ड प्रायोरिटी और लास्ट प्रायोरिटी जो मैं मानता हूँ वो ये कि ये आप जानते हैं कि हमारे देश के सभी वैज्यानिक ये कह रहे हैं कि ये कच्छ का जो इलागा है आज की सभा में आये हुए मुंबई के सभी सम्मानित नाग्रिको भावना बहन उनके सभी सेह कर्मी बदाविकारी लॉइंस कलग के मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ कि महात्मा गांधी की पूरी तिथी के अवसर पर आज इस समारहू को आपने आयोजित किया और मेरे जैसे एक सामन निव्यत्ती को गांधी जी को श्रद्धांजली अर्पित करने का मौका दिया आज का समय थोड़ा सा गमगीम है क्योंकि अचानक से बड़ा जलजला आया है भूकम पाया है, धर्ती कम पाया है मेरे मन में एक दो बार तो ऐसा था कि मैं इस कारिकरम में जाओं के न जाओं दुविधा थी काफी क्योंकि बहुत सारे हमारे सहकरमी कारिकरता इस भूकम में भगवान को प्यारे हो चुके हैं आजदी बचाओ अंदोलन का भुज में कारियाले जो चलता था वो पूरी तरह से जमी दोज हो चुका है और हमारे कई कारिकरताओं का उसमें देहांत भी हो चुका है तो मन में थोड़ी दुविधा थी फिर भावना बेहन की थोड़ी प्रेरणा होई कि नहीं आप जरूर आ आए तो मैं यहां किसी तरह से आ गया हम सब में दो मिनट का मौन रखे उनकुष रधांजली अरपिट करी मैं भी उसमें शामिल हुआ इसका मुझे खुशी है यह जो भूकम पाया है इसमें आप सब लोग लाइन्स क्लब की तरफ से कुछ मदद भेज चुके हैं और कुछ भेजने की तयारी कर रहे हैं यह सुनकर भी मेरा होसला बढ़ा और आगे भी आप शायद यह मदद लगातार जारी रखेंगे ऐसी मेरी उम्मीद है आप सबसे यह जो भूकम पाया है इसमें चार तरह के काम करने होंगे एक काम तो यह है कि तातकालिक रूप से दवाओं की बहुत जरूरत है डॉक्टरों की बहुत जरूरत है हमारे आजदी बचाओ अंदुलन के कारिकरता पिछले दो दिनों से भूकम प्रभावित छेतर में लगे हुए हैं चार टी में हमारी दो-दो डॉक्टर और दस-दस कारिकरताओं के साथ वहाँ पर उपस्तित हैं के डॉक्टर्स नहीं पहुच पार हैं भुझ में तो काफी बड़ी संख्या में मिलिटरी के डॉक्टर्स हैं देश के अन्यवी जाने माने बहुत सारे डॉक्टर्स भुझ और अंजार में पहुच चुके हैं लेकिन करीब 300-300 गाओं हैं राजकोट से भुझ अगर जाएं आप में से बहुत सारे लोग गए होंगे शायद बाई रोल तो उस पूरे रास्ते पर 200 किलोमीटर का फासला है राजकोट से भुझ के बीच का लगबग उस रास्ते में करीब 350 गाओं हैं उन 350 गाओं को मदद की सबसे जादा जरूरत है इस समय जो जादा मदद पहुच र से निवेदन है कि अभी मदद जब आप भेजें तो उसको भुझ में न भेजें अंजार में न भेजें बचाओं में न भेजें क्योंकि ये तीनों इस्थानों पर जितनी जरूरत है उससे जादा पहुच चुका है अभी वहां लेने वाले लोग नहीं है क्योंकि काफी ब ऐसे ही एक जोन 4 है जोन 3 है जोन 2 है जोन 1 है जोन 1 में क्या आता है पूरा करनाटक करनाटक के साथ केरल ये जोन 1 है जहां पर कभी भी भूकम पाने की संभावना सबसे कम है करनाटक जोन 2 उससे जादा सेंसिटिव है फिर जोन 3 उससे भी जादा सेंसिटिव है जोन 4 उससे नागलेंग, मिजोरम, मनिपूर, त्रिपुरा ये पूरा का पूरा जो हिमालेयन बेल्ट है और उत्तर प्रदेश का इलागा जिसमें उत्तरकाशी, पौडी, चमोली, गड़वाल वगरा वगरा ये जोन 5 में पूरा आता है अगर आप भारत का नक्षा देखेंगे तो हिमाले की चोटी से लेकर और इधर पश्यम की ये जो पूरी बेल्ट है गच्छ तक की ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है भूकम के लिए तो जो लास्ट आपरेशन हमें करना चाहिए हम सब को मिलकर उसमें आप हम सब शामिल हो वो ये कि इस पूरे इलाके में एक बड़े पैमाने पर जन जागरन का काम मास अवेकनिंग काम वो किस चीज के लिए कि घर कैसा बनाए ताकि अगले भूकम्प से बचें मेरा ऐसा मानना है कि लोक भूकम्प से नहीं मरते अपने बनाए हुए घरों से मरते भूकम्प लोगों की जान नहीं लेता कभी भी लेकिन लोगों ने जो अपना آश्याना बनाया है रहने के लिए बड़े मन से बड़े श्रम से बहुत सारा पैसा लगा के उसी आश्याने से मरते हैं मैं कहना ये चाहता हूं कि ये जो highly seismic zone होता है वहाँ पर घर कुछ इस तरह के होने चाहिए जिनकी छथ हलके से हलके material से बनाई जाए फाइवर का यूज कर सके हैं धास पूस का यूज कर सके हैं वो मिट्टी के जो कवेलू आते हैं टाइस आते हैं जिनको manglory tiles आप कहते हैं उनका यूज कर सके हैं अगर इन चीजों का इस्तेमाल करके अगर उनकी छथ बनेगी तो अगले भूकम्प में मरने वालों की संख्या सबसे कम होगी मैंने आपको कहा कि भूकम्प तो वहां आने ही वाले हैं उनको आप भी नहीं रोक सकत आपके भूकम्प इस तारीक को आने वाला बारिश की भविश्यवानी की जा सकती है गर्मी की भी की जा सकती है भूकम्प की संभव नहीं तो भविश्यवानी करना एकदम असंभव है और यह highly seismic zone है इसलिए बारवार इसमें भूकम्प आने ही वाले है सालों साल यह चलने होगा क्योंकि बिना उसके कोई दूसरा रास्ता है नहीं अभी तो हम मदद कर रहे हैं रिलीफ दे रहे हैं यह तो तातकालिक काम है लेकिन तो टूटे मरने वालों की संख्या कम से कम हो और आप जानते हैं इसी तरह से जापान नाम का एक देश है वहां तो अकसर ही भूकम पाते रहते हैं तो जापान में भी जिस तरीके से घर बनाए जाते हैं जो टेक्नोलजी उसमें इस्तेमाल की जाती है वो टेक्नोलजी शायद हम हमारे देश के लोगों को समझा सकें और बता सकें वो पर्मानेंट रिलीफ वर्क होगा शायद उसी का महत तो आने वाली प्य आशियाना बनाने के लिए तार पत्री वगज़ा वगज़ा जो चाहिए उसकी और आखरी मदब यह जो बुकलेट हम बनाने जा रहे हैं इस बुकलेट का लार्ज स्केल पर 밑्लिकेशन हो दसफीस हजार आप शाप कर दें ।-थ。 इसमुटे पर उन एक आखरी बात इससे जुड़ी हुई जो कहना चाहता हूँ वो ये कि चीन की सरकार ने जब अपने प्रांथ में उनके भूकम पाया तो जो भूकम परोधी घर बनाए या जापान की सरकारों ने जो अपने यहां भूकम परोधी घर बनाए उन घरों को बनाने के लिए डिज जबनीज गवर्मेंट ने जो प्लैन बनाया उसमें उनोंने कहा कि ये पूर्य घर बनानी की प्रेणा महत्मा गांदी के घर से मेली कॉ ओं सा घर मात्मा गांदे के तीन घर है। एक घर उनका तोर बंदर जहाँ जहाँ पर उनका जन्व हुआ, आप मैंसे शायद बहुत लोगों ने देखा होगा, दूसरा उनका जवानी का घर, जहाँ पर वो जवान हुए पढ़ाई की वो राजकोट में, धर्मिंद्र रोड है एक राजकोट में, आप मैंसे शायद कई लोग गए होंगे, वहाँ पर उ भागे से वही रहता हूँ इस समय, महात्मा गांधी के घर के नजदी की मेरी कुटिया है, सेवा ग्राम आश्रम है, सेवा ग्राम आश्रम का घर जो महात्मा गांधी का बना हुआ है, उसे देखने के लिए मैं आप सबको निमंतर दे रहा हूँ, स्टेंडिंग आफर, आप भूकम्प से बचने के लिए इस से अच्छा डिजाइन नहीं हो सकता पूरी दुनिया अच्छा और एक मजे की बात में आपको ये बताना चाहता हूं कि वो घर जो गांदी जी ने डिजाइन किया वो खुद किया किसी आर्किटेक्ट ने डिजाइन नहीं किया महात्मा गांदी जी ने उस घर का डिजाइन करते समय जो मन में कल्पना की थी उसका उन्होंने वरणन अपनी एक पुस्तक में किया है उसकी दो लहिंड में आपको सुनाना चाहता हूं गांदी जी ने अपनी पुस्तक